अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए अबाद से थार भेजिए और आपको ये विडियो अपना क्काई भेजिए है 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 थैंक यू वेरी मुच्छ दीबक थैंक यू किस बाग का यार अरे तेरे जैसे इतना बड़ा आदम हम लोगे सब सफर कर रहा था इसलिए यार चला दाइन बात हो फिर कभी लगाए गादा है तू जब भी कहएगा यार मैं हाजर हो जाओंगा पहले सेटल तो ह होने दे अरे तुम जैसे बड़े आदमियों को सेटल होने की क्या जरूरत है यू डिगली दिखाई और खुद की कंस्ट्रक्शन कंपरी खौल दी है सेटल तो अपने जलसे लोगों को होना है यार नहीं यार मेरे घरवाले डिसिप्लिन पसंद हैं वो तो चाहेंगे कि पह है इंपोर्टेड है हमारे बास ऐसी चार है फिर्ट मारूती जिप्सी यह सब तो हमारे नौकर चाकर यूज़ करते हैं अचा अरे आप आगे जीते लोगे जीत रहा हूं चलो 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 जल्दी करो अरे इस तरह मूँ खोल कर क्या देख रहे हो इनकी गोद में तो पलकर मे यह सब तो मेरा फर्ज बनता है यार चलो बेटो चलो जल्दी करो चलता हूं यार ओके बाई दीबेटो बाई दीबेटो बाई बाई सवाल देख बाई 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 चा गाड़ी है यार क्या हुआ अ अरी भाग्यूगंती आ गया तुम्हारा बेटा समालो से आ गया कहा है आ रहा है आ रहा मा अरे वही रूप वही रूप कैसा है रहे तु तुझे देखने के लिए मेरी आखे पत्रा गई थी मैं ठीकू मा बेलकुल भला चंगा भगवान करे तुझे नजर न लग जाए हो गई पुजा हाँ जी शाम को मिलेगे फुरसत से हाँ अजी मूता मिठा करो नहीं अभी टाइम नहीं है हाँ आपको हमेश् के साथ गुजार लोगे तो कोई आसमा नहीं तूट पड़ेगा अरी भागी वंती तुझे तो मालूम है साब जी टाइम के कितने पाबंध है यह तो उनका बड़ा पन है कि उन्होंने अपनी गाली दीपक को स्टेशन से लाने के लिए मैं इससे गबबबबजी में लग ज अपनी मा को बुला ले भाई ताकि मेरा प्रिंट शुटे अरे इनकी ड्यूटी के आगे न सुख है न दुख इससे अच्छा तो मिल्ट्री में भरती हो जाती ड्यूटी भी हो जाती और देश की सेवा भी हो जाती और उपर से फोजी कहलाती है तो अब कौन सा कम हूँ ड् सीलिंग में है ना और आप जानते हैं ना सीलिंग के अंदर नई फिल्म साइन करना कितना मुश्किल होता है फिर भी शाह साब देखिए मैं आपको एड्जस कर रहा हूँ बाई गॉड अब क्या है कि आप मुझे एड्जस कर लीजिए वेरी सिंपल इस हाथ दे इस हाथ ले समझे के नहीं समझ गया ना अरे वाँ शाह साब वाँ शाह साब आप तो भाई गॉड बहुत ही समझदार आत्मी है अचा अचा थैंक यू अरे वाँ वाँ ऐसे दो चार और समझदार प्रोडूसर मिल जाए तो मैं इस बंगले के सामने ही एक बंगला बने न्यारा किसका बंगला बना रहे हो मेरा हमारा आपका बंगला वो मद आइलन्ड वाला बंगला है ना जी वो तुम अपने मतलब के लिए कुछ भी कर सकते हो क्या मतलब मतलब तुम अपने मतलब के लिए मेरा हाथ काट सकते हो मुझे कोई में ठरकल सकते हो यह सर भाई गॉड थैंक डिखेशनी औस और किसी ही नहीं देखा। दुब या समझती हों यहाँ ? मैंने अपकी जान कुछ ने कुछ नहीं पॉげ aus तुब एंचे साल हो तुब मेरे मेरे साथ stereo उगी तुब नुक सांगे और अबक उखुली ने ? मैं जुद्र घॉधर भी गया हूँ पर भी बने कह दिया था कि आप तो त्यार हैं यह तो काका भी नहीं आये बगार काका के आप कहीं जाएंगे निए ब्राम जी तुम्हें मालू मैंना काका का हैं जी जानता हूँ वो आपने बेटे दीपक को लेने स्टेशन गए हैं आती होंगे वैसे ताइम के बड़े प्रफेक्ट हैं जैसे बारा की सुई होगी वो आजाएंगे वो आगए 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 अब तुम भी बारा की सुई की तरह एकदम सीधे हो जाओ वरना वरनाव शुटिक में लेट हो जाएंगे शुटिक में लेट हो जाएंगे सेक्रेटरी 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 रामू जी सारा समय लुक दिया जी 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 क्या कर रहा हां जी हां जी नी बोल सकता हां जी हां जी हां जी ठीक है भाई ग्यार्ट नमस्ते साफ आये नमस्ते नम सबसुने साइब ले आए आण सब्टीक हो भी सिय ना तो ओ भी सिय शबागी मतलब दीपक से मिले नहीं मिला तो सब जी मिले तो पूशां एंग जाया कियसा है क्या हाल चाल है अब हाल Damn पूछने लग जाता तो देर हो जाती ना, उपर से सिगनल पर सिगनल, मेरा ध्यान तो आपकी तरफ लगवाता कई शूटिंग में देर ना हो जाए, कमाल के आदमी है आप, इतने दुनवाद दी पकाया और ये भी नहीं पुछा कि कैसा है क्या हो रहा है, पूछ लेंगे ना मा, बापु जो हर महिने पैसे बेशते थे, उसमें सिवचा कर मैंने ये चीज़ें खरीदी हैं अरे मैं तो सतके जओं तुछ पे, कितना समझदार हो गया है तू, बस अब तू जल्दी जल्दी बड़ आदमी बन जा और मेरे लिए चांद सी बहु लेया वा, तेरी चांद सी बहु इस वक्त किस बदली में छुपी होगी कहता है ये मौसम चारणी है कई पे घटा कहता है ये मौसम चारणी है कई पे घटा सल्ची जाए है कि इंसे पूचोंगी तेरा पता अच्छी सुर्फों को छेर दीवानी जे सादर हमा सपने साजंगे तेरी है अब हमको सदा कैसा है मासम शारनी है ज़ीगे पे खता किया हो गया अरे ये तो हवा निकल गई अरे तु रजमा देख़ा हूं करा दो सबस्केशना अरे उस्तात किया हुआ पंचर हो गया पंचर हो गया पंचर पंचर करो हमाटे सब्सक्राइब को रोपत है जवाँ आई जवाली आई जैरुट सुहाली आई इतना असी है सवाँ पैसे में जिनता है करने को इस जाँ कहता है ये मौसम चारी है कहीं बेखता संची का रहे हैं इनसे पूछोंगी तेरो पता सपने साजन के देले है अब हम पूछ सदा अपना बनाओगी मैं दिल में बसाओगी मैं जब मिले गांचे किसकी दिवानी हो मैं किसकी कहानी हो मैं कैसे बताओ तुझे अज नहीं साजन में जब मिल जाएगा उसका रहे हैं इनसे पूछोंगी तेरो पता सपने साजन के देले है अब हम को सदा जललललला इसमें जुल्फों को छेरे दिवानी ये बागर हवा सपने साजन के देले है अब हम को सदा सपने साजन के देले है अब हम को सदा सदा का च मेब थे खाहतं, भाली जडिए चाहतं जड़烈 जाली जड़ाओ का कसी क्वेंपिः पनुच्टन से जुन खाहतं, का का Find a The कि प्यूफ है जब खाहतं जड़emu खोर्शन है वह लगाईश्य है वाली जड़े बेश्ग महाईएश्य है अच्छा जोती फिर मिलेंगे बाई अरे जोती कौन से कॉलेज बैट बिशन ले रही है पाता नहीं अभी तक डिसाइड नहीं हुआ है अच्छा देख बताना जरूर ताकि हम भी उसे कॉलेज बैट बिशन नहीं जोती तुने मेरा फोन नंबर तो ले लिया है ना इसे धून रही है मेरी मा को पाता नहीं उसे मेरी चिठी मिलिया नहीं तो इसमें मूल लटकानी की क्या बात है अरे यार आप तो बच्ची तो नहीं अकेली घर नहीं जा सकती क्या बस करो यह बक बक जोती, जोती है तेरा बैय गए ना थैंक बाई चल तुझे टैक्सी एरेक्षा दिलबा रेते हैं जोती जोती माब जोती माब क्या अच्छा मा, इतनी देर से क्यो आई? अरे क्या करूँ बेटा, इतना ट्राफिक था इसले देर हो गी अच्छा तुझे बता, तेरा सफर कैसे रहा वहाँ बहुत ठंड तो नहीं थी ना तेरे एक्जाम्स कैसे हुए, तू कैसी है? अरे बाप रे, एक ही सास पे इतने सवाल जब सवालों का जवाब अभी दे दूँगी तो घर जाकर क्या बाते करेंगे? वी जी चल मैं बताऊंगी या लेकिन आपकी तस्रली के लिए आखरी सवाल का जवाब कि मैं कैसी हूँ खुद ही देख लो, देखू शरीब कहीं की शरीब कहीं की नहीं ममी यहीं की अब तेरे मूँ कौन लगे? चल देख तुझे लेने कौन आया है? देख ओ नो, उलू हाँ, गुलू फूल के लिए है, गुल्शन गुल्शन ममी, इस उलू के पठे को क्यो लेकर आई? विल्कुल वैसी है जैसा मैंने सूचा था गोरी-गोरी, खुबसूरत शीज प्यूरफॉ शीज प्यूरफॉ विचयरा काडी लेकर आगया तुम मना भी नहीं कर सकती थी चलना चलना वेल्कॉम अरे गुलू लगा तो नहीं न? ओ नो आउंटी, आम पाइन 354 रुपय का बुके बरबाद हो गया आई आई सेका मैं देदो ना आई देदो येल्ल खिलाब चाचा येल्ल आउंटी, देखो जोती कैसे उस बुढ़े को गले मिल रही है और मुझे नहीं मिली मैं तो 354 रुपय का भुके भी लाया उसके लिए आउ ये क्या मामी सारे घर को टेले रिंग शॉप बना दिया है एक ड्रेस डिजाइनर का घर टेले रिंग शॉप नहीं होगा तो अग्या होगा फिर भी जहां भी देखो वहाँ कपड़े ही कपड़े अब तू आ गएगे ना सब ठीक कर देगी आशबूल क्या पिएगी कुछ ठंदा है ओके डॉली कम यो बेबी देखो चाचा डॉली मुझे नहीं भूली मैं भी तो तुम्हें नहीं भूला जोती कुट्टे और गधे में फर्क होता है हाँ प्रफ़े प्रफ़े नहीं रधर झॉली तुम्हें लुम्हे कर दो ऩालोडो तरा। हम Strange हम 10 ग एक ऑने को एक एक्रॉश्क आ एल घडो विर हम्च बवर्ड आज तुम नई जिन्दगी के मैदान में कदम रख रहे हैं, दुनिया के रास्ते बड़े कठेन होते हैं, लेकिन तुम निराश ना होना, हिम्मत ना हारना, कोशिशों के पेड़ों पर ही काम्याबी के फल लगते हैं, बाग्वान तुमें काम्याब करेगा मा, मैं जा रहा हूँ, अरे रुक रुक, ये परोठे हैं, दोपर को खा लेना, ये ले, लेकिन मा, मैं तो बड़े-बड़े दफ्तरों में जाँगो तो इससे, अरे रख ले, होटल का खाना तेरी सेहत खराब कर देगा, और वक पर खाना, अच्छा मा, अच्छा का का ये देख मा, इतने सारे अड्रेस हैं, इतनी सारे जगा जाएगा, जाना तो पड़ेगा न मा, हाँ जाना तो पड़ेगा, मगर तु छाशाओ में जाना है, दोपर की धूप बहुत तेज होती है, मा, जिंदगी की धूप में तेरा आशिरवाद ही मिले छाओ है, तुम मु जाना परिख पर्खशन करों देरा देरा घरा सरा आशिर परिखशन की लिएगार! एहे, रख़र मुल से एपरिए कर एंपरेगार! अखिए रिएतित लूम रहे हैं। आटोग्राफ प्लीस अंकल क्या नाम है शॉर कमाऊ- ऐस्थे रिए सिर्ट बडी शॉर्ट क्या नाम है। क्या वर्ली राधा darling क्या नाम राधा यहां स्वेल किन्या शॉर्लीक्राफ इससे पहले वह सीन गया कप्रें तो ठीक हैं जी लेकिन डले में एक सोने की चेन थी वह आप घर ले गए ते जी ऑच अच्छा क्या ना ने? राकेश राकेश वह क्या चेन हो ये चेन मह आज़ा ते लो जाग। काका जी साब जी काका वो सोनी की चेन ग्लव का अंपार्टमेंट में बोलना भे अब भी लाया है यह तो जैकी का रहा है वरी है क्यो आई जाओ काका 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 आप शूटिंग कीजिए बन को डाक्रिक पार देजाए शूटिंग पाइकप करो जो पीपरटियस में खाचाएंग? वो मैं देदूँगा काका का मैं ले जाओँगा जाकर गाली ले साबरी हाद देपर चाओ क्या हुआ जाओ जाओ क्या हुआ गवराने की कनू बाप तुए जिए जिए बापू कैसे है बगवान ने आम पर बहुत दया किये वरना तेरे बापू और ये सब हुआ कैसे है उझे कुछ नहीं मालूम काकी काकी ये साब जी ने भीजे ये क्या है वो काका के जूते के तले में सुराख था न इसलिए उन्हें करंट लग गया इसलिए साब ने जूते भीजे अच्छा झाल झाल कौन लक्ष्मी जी दीपक आया क्या हाँ आ गया है पापू अरे पगला कहींगा क्या वरतों कितना रो रहा है बिटा जिंदगी ने ऐसे से कई जटके दिये हैं अब इस मामुली से करेंट से कुछ नहीं होगा अब आप काम नहीं करेंगे मैं करूंगा काम और आप अराम करेंगे बस हाँ बिटा नहीं करूंगा जब कभी ऐसा वक्त आएगा तो तुझे ही संभालना होगा लेकिन दीपक जब तक मैं चलने फिरने के काबिल नहीं हो जाता साब जी की गाली कौन चलाएगा कोई भी चलाएगा नहीं, बिटा साब जी के मामले में कोई भी से काम नहीं चलेगा तेरे पास driving license है न आप कहना कह चाते हैं बिटा, जब तक मैं अच्छी तरह ठीक नहीं हो जाता साब जी की गाली तुम चलाओगे क्या हर्ज है बेटा लेकिन पापू मैं एक आर्किटेक्ट हूँ और ज्राइवर क्यों इज़त नहीं घट जाएगी तुम्हारी यह जो आज तुम्हें डिग्री मिली है तुम अपने आपको आर्किटेक्ट कहलाने के काबिल बने हो पिटी यह सब सहाब जी की महरबानी से तो है बना मुझे सा अदना सा ड्राइवर तुम्हें खाब में भी आर्किटेक्ट नहीं बना सकता था पापू मैं उनका बड़ा एहसान मंद हूँ और रहने का फर्क जानो दिपक तुम्हें जिन्दगी भर सहाब जी का एहसान मंद रहना है और आज भगवान ने उनके एहसान चुकाने का एक छोटा सा मौका तुम्हें दिया है तो इससे चुको मत लेकिन बापू इतनी बड़ाई हासल करने के बाद बापू लोग क्या कहेंगे लोगों के कहने का तुम्हें घठ है अरे काम कर रहे हो कोई भीक नहीं मांग रहे है तुम बापू अब मैं आपको कैसे समझाओं मां नीपक ठीकी तो कह रहा है अब जरा सोचो तू मैंने सोच लिया है अब तुम्हें भी समझाने की जरूत नहीं है जब तक मैं ठीक नहीं हो जाता, पेरी जगत तुम्हें साब जी की गाली चलानी है, अच्छी तरह समझ लो कुम, वारना जो तुम्हारे मान में आये वो करो, लेकिन इस गर में रहकर नहीं आप थोड़ा शान्त हो जाएए, मैं समझाओंगे उसे लक्ष्मी तुम जानती हो, मुझे ना सुने की आदत नहीं है, वो ना नहीं कहेगा, हमारा खून है, वो मान जाएगा, आप थोड़ा शान्त हो जाएए एक से राम प्रसाँ जादो, मिलिट्री का रेटायर्ड अट्टा कट्टा मजबूत, बीस साल का एक्सपरियेंस है, कभी सिगनल वगार पे भीड़ भाड ने घेर लिया, तो दो हाथ इधर, दो हाथ उदर और पब्लिक साफ, ये मिलिट्री का है ना कि यह गुलजार बिलकुल अपने नाम की तरह है हमेशा फुलों की तरह मुस्कराता रहता है दत साल का एक्सप्रियेंस है बंबाई की गली-गली को जानता है पहचानता है आपको एडर्स बताईए आपको पूरे महले की हिस्ट्री लाकर दे देगा उकम कीजिया आप लोग जा सकते हैं बाई गॉड यह मिल्टे का ड्रावर तुम इसले रख रहे थे के ड्रावरी के साथ-साथ वह हमारा बॉडी-गार भी बने और पब्लीक को हमसे दूर रखें बिलकुल राइट सर रॉंग एक बात याद रखना पब्लीक की महबबत ने हमें इस मुकाम तक और हम उनकी महबबत का सिला अपने ड्रावर से पिटबा कर देंगे नहीं सर नहीं और वो गुलजार चीज क्या थी वो तो हमेशा मुस्कुराता रहता है हमेशा मुस्कुराता है तो तुम्हें कोंसी रोधी सुरह नजर आई कोई नहीं सर वाही काट कोई नहीं और वैसे भी बंबे शहर की गलियों के इस्पी मुझसे जादा और कौन जानता कोई नहीं सर आप तो पिर आज के बाद हमारी परसनल लाइफ का फैसला करने की तुम जी मैं दिपक जब तक बापू ठीकनी हो जाते मैं अपकी काड ड्राइव करूंगा ताका ने तुम्हें हुकम दिया यह रिक्वेस्ट किये जी नहीं जिम्मेदारी का एसास दिलाया है एक पड़े लेखे आर्किटिक को जिम्मेदारी का इसास दिलाने की काको को क्या काका की इसी स्टाइल ने तो मुझे उनका फैन बना लिए यह चाविला तुम्हार काम नहीं है नहीं सर अगर कुछ दिनों के लिए आप मुझे खिदमत करने का मौका देंगे तो मुझे और बापू को बहुत खोशी होगी और अपने बापू की खोशी के लिए कुछ भी क काका ने तुम्हें काफी तैयर कदके भीजा है सर मैं आपका इंतजर पहुंच में करूँगा ओके सर जी हाँ मैं तुम्हार साथ आगे बढ़ कूँगा राम तुम पीछे बढ़ो लक्षमी साब जी गए हाँ गए दीपक ने कार का दर्वाजा खोला था हाँ मगर साब जी बराबर वाली जगह पे बैठ गए अच्छा जानते हैं ना कि एक पढ़ा लिखा लड़का जब अपने बापू के कहने पर ड्राइवर की नौकरी कर रहा है तो उसे कितनी इज़द देनी चाहिए इन इस सब बातों की वाज़े से तो मैं साब जी का गुलाम हूँ भगवान करें तीपक अपने इस नए इंतेहन में कामयाब हो कामयाब तो तो तुम फर्स डिविजन में होड़े इस बात की मझे बहुत खुशी है मगर मेरे इस सारे जोष को काका की आशने के थंड़ा कर दिया वाना तुम्हारी कामयाब के लिए मैंने बहुत बड़ी पार्टी सोची थि भषु साहफ मियोग तो ऐसे से प्लान बनाये थे ऐसे से प्लान बनाये थे कि आप् turned I amd आ आपसे भाखे फिर बॉम्बे के भार भी हाथ पाओं मारने का एरादा है तुम गड़ी काफी तेज़ चलाते हैं जी एक बात ज्याद आज मैं तेज़ चला लो मगर आपने गेर कंट्रोल पे ज्यादा धहन देना कहते हैं कि जोश के साथ साथ होश होना बाद जरूरी होता है जी मेरा मतलब है एक कर्ची सी गुडिया लानेगा गुडिया मेरा मतलब है काक और काकी के लिए एक प्यारी सी बाहु बाहु वह कहां हो गई कुछ पता नहीं मामी एक बात बताओ माम बिटे तुम कहीं मुझे हेरोईन बनाने जा रही हो तुम्हें सीधा बता देती हूँ I hate acting मुझे बिल्कुल शौक नहीं यहां भी बेटी की कमाई खाने का कोई शौक नहीं चल तो फिर हम लोग कहां जा रहे हैं पार्टी में किस की पार्टी चोगा मल अभी हंकांका माल जो तुमको दिया न वो एकदम प्यूर था अथी मल अभी बैंकॉक और सिंगापूर का कस्टम एकदम करक हो गया है वह तुमको तो मालू मैना भी डेर करों का कपला हुआ वो तो अमने भाई को फोन किया दू दिन में मामला ठीक हो जाएगा वो तो ऐसा है रहे कि गिराक को टाइम पर प्यला माल मिल जाता है तो लाल चंद की इज़त रहे जाता है लालू लालू क्या है डार्लिंग जोती को लेके हम क्या खड़ेगा ओहो शालीनी की बेटी जोती हमारी बाहू ओहो ऐसा बलो नी हम तो समझा के कोई दूसरी जोती होगा चुगामल आके हंकांकी बात करता है चलो भी असान जी गल बाकिया है थारो शाला विश्की का गलास भरके घरी घरी तुम सब के सामने क्यों जाता है सर यह तो हमरा जूटी है मालिक का नुपसान होए ऐसा तुम्हारा जूटी है अरे तुम सामने जाता है ना तो नहीं पिने वाले भी पिना शुड़ू कर देता है अभी ज्यादा पिएगा तो लुलक जाएगा ना लुलक जाएगा तो उसको घर को छोड़ने जाना पड़ेगा उसमें हमारा पेट्रोल का खर्चा होएगा ना तो ऐसा करो तुम विश्की के गलास भरके अंधेरे में खरेड़ो वैसे भी तुम कलाय किसी को नजरनी आएगा जिसको मंगता है वो तुम को अंधेरे में ढूंडेगा लालो चुक जोग बन हमारी बीवी को जोग पसंद नहीं है एक बार जोग करने दिया था ना तो हमारा बेटा गुलू पैदा हुआ था नमस्ते लालो भाई नमस्ते ये कौन है पहचाना नहीं आपने मेरी बेटी जोती नमस्ते जोती इतनी ब का नी गुलू का है गुलू गुलू का है गुलू गुलू अब यह ले जोती वह सामने मेरी डार्लिंग खड़े है वह वह सिल्वर ड्रेस में यह उची ब्योड़ेफर उसी के लिए तो मैंने आज रात यह पार्टी रखिये है डार्लिंग अपे यह दूर दूर से क्या चुम्हा ले रहा है यह सामने तरी लेला खड़ी है उसको जाका चूम है यह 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 जोती अब तो मैं तुम्हारा मजनू बन गया हूँ मूज कर देखिया इन्यमें जोती मजनू मोजगे आप इन्यां से जोती मजाग नहीं तुम मेरी वोने वली मंगेतर हो चलो मेरे दोस्तों दोसे बात करो जोती मेरा यह बंगल अरे सब गाडिया तुम्हारी तो है शादी के वाल हम दोनों आश करेका लूरू तुम जैसे श जोती तु इस तरह वहां से क्यों चलियाई? क्योंकि इसके सिवा मेरे पास कोई दूसरा चारा भी नहीं था पता है तेरी इस हरकत से गुलू और उसकी फैमिली की कितनी बेज़ती हुई बेज़ती उसकी होती है मामी, जिसकी कोई इज़त हो जोती और आप उन दिखावे की दौलतमंदों को इज़दार कहती है जिनकी नजरे गहर औरतों की तरफ एक भूके भेडिये की तरह उठती है उमर में चाहे पो उनकी बहन हो या मा जोती मामी, मैं कोई विकाव गुडिया या शोकिस में रखी मूरत नहीं हूँ जिसको आप सजाकर बाजार में ले जाओ ताकि उसका अच्छा दाव मिर सके जोती अब तो मेरी जात पर भी कीचड उचा रही है मामी, इससे पहले कि आप पर कोई कीचड उचा ले आप अपना दामन बचा लीचे तेरी जबान बहुत लंबी होती जा रही है बनाता है मामी और अगर आपकी नजर में ओकाद दौलत से बनाई जाती है तो मुझे नहीं चाहिए ऐसी ओकाद क्या फरक पड़ेगा आज हम लोग कॉटेज में रह रहे तो आज किसी चॉल में जाकर रह लेंगे लेकिन वहाँ तो आपकी सुसाइटी के इज़िदार लोग जलील नजरों से देखनी की ताका तो नहीं रख सकते आखिर तु कहना क्या चाहती है बस यही कि आज की बाद मुझे गुलू के घर ले जाने की कोशिश नो करना क्यूं न ले जाओं गुलू मेरी सहली का बेटा है वो लोग आए दिन मेरी मदद करते हैं आपकी मदद करते हैं तो आप उनकी नख्रे उठाईए मैं क्यूं इसलिए कि मैं चाहती हूँ कि तु गुलू को पसंद करे गुलू को मामी यह मेरी जिंदगी का सवाल है तो फिर मुझे किजी कोठे पर चूनाई पिठा देती जोती मैं सुझे शॉलनी यह क्या करी तुम देखा जाजा यह मिल रहा है मेरी जिंदगी भर की मैना का फ़र आपने तो देखा है ना मैंने क्या-क्या चेतर नहीं किये इसके लिए और यह कि इसके पिता के बाद मैंने इसे ही अपनी जिंदगी का साहरा समझा अपने सीने से लगा कि जिंदगी काटी अपनी जवारी काटी इसके लिए और किये ना दिन राद एक कर दिया इसके लिए बस इसके लिए मामी, अगर आप मेरी जिंदगी सवारने के लिए फिक्रमंद है, तो आज के बाद छोड़ दीजे मेरी फिक्र, मैं खुद अपनी जिंदगी क्या कर लेगी, क्या कर लेगी, बताना मैं अपने ले गुलू से भी ज्यादा खुबसुरत और अमीर लड़का ढून लूगी, जो सही मानों में इजदार और शरीफ ही होगा सपनों की दुनिया और हकीकत की दुनिया में जमीन आस्मान का फर्क होता है, अरे अब भी तो आँख खोड़ी है तुने, और बाहर की दुनिया में कोई अमीर लड़का तुझे पूछे गा तक नहीं, क्यूंकि दौलत नहीं है ना तेरे पास बेटी, तुम्हारी मा बिलकुल ठीक कहती है, जो सुनेरे सपने तुम देख रही हो, उसकी ताबीर बहुत भयानक है अभी तुम जवान हो, इसलिए धुए को भी अपनी मुठी में जकरना चाहती हो, लेकिन जब मुठीया खोलोगी तो धुआ उर चुका होगा, और हाथ खाली के खाली रह जाएंगे खाब रहकीकत में बहुत फर्क होता है बेटी, और ये उची आवाज में अपनी मां से बात करना तुम जैसी शरीफ लड़ियों का शेवा नहीं है चलो, चलो, माफी मांगो अपनी मां से, माफी मांगो अगर मुझसे कोई गलती हुई है, तो मैं मामी से माफी मांगने के लिए तयार हूँ लेकिन चाचा, मैं भी कुशिश करके देखूंगी अगर कामयाब नहों सके, तो मामी जहां चाहेंगी, बाहशादी करूंगी देखो शैलिनी, अब तो इस बच्ची की नादान खौईश को तुम्हें मानने न चाहिए ठीक है, तो डून ले अपने दौलत मन शरीफ को काखा, दौलत आज नहीं तो कल आ जाएगी, आपने जो बीच बोया था, उस पेड़ पर अब फलगने का वक्त आ गया, बस उस पेड़ के चाहे में आश करो, और क्या आश तो आपके साथ रह के करते हैं साब जी, वैसे भी आप कोई तमना नहीं रहे, बस इज्जत से इस दुनिया से चले जाए वही काखी है अरे खाखा, आने जाने की बात तो बुजदल करते हैं आप जीनी की बात करो, वैसे तब इत कैसी है काखा ठीक है साब जी बस थोड़ी सी कमजोरी है और कुछ नहीं, वह तो होगी, वह तो आप ही तो इतने बड़े जबरदस जटके को बरदाश कोगे, अगर मुझ जसा होता तो अरे साब जी, जटका कितना ही जबरदस क्यों ना हो साब जी, अगर पता होना कि जटके के बाद कोई संभालने वाला है, तो जटका बेकार हो जाता है, मैं तो आपकी वज़े से बच गया साब जी, वरना तो मेरा राम नाम सत्य हो गया था लीजे साब जी चाय लीजे सब ठीक तो है जी किसी चीज के तरह जी नहीं साब जी मैं कुछ अर्ज करना चाहते हूं अर्ज नहीं हो कम किये जिखा कि मेरा दीपक बच्चा है नादान है अगर उससे कोई गलती हो जाए तो उससे माफ कर देना अगर आपकी नजर उस पर रही तो एक दिन वह बहुत बड़ा आदमी बनेगा अरे वह तो बनेगा ही बहुत महेंती और समझदा रहता है अब तो मुझे भ्रहम की भी जरू नहीं पड़ती Thank God Sir, आपकी कार तो ही आ रहा है कहा जाना Fem City वह लॉरंस रसूजा की शूटिंग है अच्छ लेकिन सर शूटिंग से पहले आपने वह लेडी जर्नलर्स को इंटर्व्यू का टाइम दिया था चलो मैं क्या कहा था चलती पर दी डाहरी है मेरी किसके बेना चलता नहीं का का चलता है आच्छा कहिए कहिए यहां का मासम ही तो है इसकी कमज़री हाँ लॉरी स्टार्ड होते तो यहां थोड़ी बढ़ा दे फिर बढ़ा है लहरे लहरे बहुत अच्छा है मैं शौट लगा करता अपनी जिंदगी की इश्की डायरी के पलटकर बटाए कि डायरी पन्ने जिसने जिंदगी में इश्क एकी बात किया हो उसे डायरी रखनी की क्या ज़रूत लेकिन लोग तो कहते हैं कहने वाले कहते हैं सुनने वाले सुनते हैं अगर खुलकर बिंदास किसी से बात करो तो उसे इश्की आफ़ेर का नाम दिया जाता है तो उसमें मेरा को युक कसूर नहीं है मैं तो पहले से ऐसी था स्टाइल मेरा चिंज हुआ नहीं और ना होने वाला जैकी साब स्टाइल से आपको क्या मतलब है जब अपने पास पैसा ने था एकदम कड़का था तब भी अपना यही स्टाइल था आज भी यही स्टाइल है अब भी कॉंफिटेंस से बात करता था आज भी कॉंफिटेंस से बात करता हूं और रही बात लड़कियों की, तो लड़कियां लड़कों के जेब में कितने पैसे ये नहीं देखती है, वो उसका दिल देखती है, वो देखती है कि लड़का कैसा है, स्वभाओ कैसा है, smart, clean things, tough money, पैसा ही सब कुछ नहीं है, इसका मतलब आपका नेचर फ्रैंक रहा है, हर जब सच्छा ही सामने आजागी तो बहुत बुरी बात है, और फिर मैं किसी के लिए अपना style, अपनी style कैसे change कर सकते हैं, सर शौट रएडिया है, और कुछ, थैंक्यू, चल, जब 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 Masterji, good morning. Morning, sir. Hi. My God η के, आपके क्यों खें प्राज़ी पार्वे, एड़ी का मने थे जब Good morning, I am the fight you Well, you are my place. मेरे उत्जार में सच सच का हो तुम ने क्या किया कभी भुला कभी याद किया कभी भुला कभी याद किया मेरे प्यार में मेरे इंतिजार में सच सच का हो दिल ने क्या किया कभी भुला कभी याद किया कभी भुला कभी याद किया कभी भुला कभी याद किया कभी याद किया झी याद ् झी याद झी याद झी याद सर पे मेरे हाथ रख तू मुझे को बता एक बार कैसे कटे तेरे दिन कैसे कटी तेरी राच कुछ में चली, कुछ दिल चलाओ, खुद में नहीं ये कोई बस चलाओ और बताओ क्या साथ चलाओ, बेचे न दिना में आओ, बल बल तेरी ये दोई कभी भूला, कभी याद किया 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 कर लोग याद किया किया जुभ, बार नही EPA साथ, षुफाद किया भूलाओ, æर में आव, भूलाओ झाल, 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 झाल झाल, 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 झा कभी न जुदा कभी होना मेरे एक्रार में सजनी मेरे प्यार में सच सच कहो दिल ने क्या किया कभी बुला कभी यार किया सच ख़ी बुला कभी यार किया कभी बुला कभी यार किया कि अपने पाद पैसा ने था एकदम कड़का था तब अपना यही इस्टाइल था आज भी इस्टाइल है अब इस कॉंफिटेंस से बात करता था आज भी कॉंफिटेंस से बात करता हूं अपने और रही बात लड़कियों की तो लड़कियां लड़कों के जेब में कितने पैसे यह नहीं देखती है वो उसका दिल देखती है लगता तो हीरो जैसा है आहिस्ता बोन दिख क्या एक्टिंग की पोज में खड़ा है बेचारा हीरो बनने आया होगा अधकर खाते खाते परमाना क्या, तुम्हारे माधे की लकीरें बतला रही है, के तुम्हारी तरकी निश्चित है, सफलता तुम्हारे द्वार पर दस्तक दे रही है जी मैं आपका मतलब नहीं समझा हतलाओ अरी वा, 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 क्या रेखाएं हैं, हर चीज साफ साफ है, पैसा यू आएगा, जैसे ज़रने से पानी बह रहा हो कभी बंड़ जी, कभी अरे धीरज रखो बच्चा, धीरज रखो, धीरज जी तुम्हें तरकी की बुलंदियों पर ले जाएगा और फिर संपत्ती ही संपत्ती संपत्ती? जी कहीं आप दो नंबर के धंदे के बारे में तु बात नहीं कर रहे हैं ने ने बेटे, तुम दो तीन नंबर वाले बिल्कुल नहीं हो, तुम तो इंतहाई शरीफ लड़के हो सिर्फ वक्के जाल में फैंसे हूए हो और इस जाल से तुम्हे एक दिन एक बालीका निकालेगी बालीका? हाँ, लड़की और वो लड़की तुम्हे उस जगह मिलेगी जहाँ शहर के बड़े बड़े लोग जाते बड़े लोग तो फिर मैं वहां कैसे जा सकता हूं अरे तुम पिरकुछ जा सकते हो और उस लड़की से संपर्ग बनाए रखना उसके संपर्ग से तुम्हारी दूरदर्शा भाग जाएगी और फिर तुम उससे विवाह कर लेना फिर तरक्टी ही तरक्टी उस वक्त राजा अरे ब्रह्म नमस्कार अब इस दर्म जल्दी महूं सापको एपट छोड़ना है आप से बहुत सी बाते पूछनी है एक दो दिन में मिलता हूं मैं हां लेकिन बॉट हो जाएगा हो जाएगा हो का जाएगा अंटी हां आप ये अड्रेस किसी खास पार्थी के लिए बना रही है अफकार्स यू नो सेंटर होटल में नेवी बॉल का पार्थी है और उदर तो एक से एक हांसम से हांसम अच्छे से अच्छे लड़के लोग आते हैं अजू नो उदर सब लोग उन लोग के लाइफ पा मेरा यक फटला तकदीर को जरूर सीखे देगा हाई ना हाई ना सीदेगा ना सीदेगा ना सीदेगा चाचा चिला दो ना आंटी वहां जाने के लिए कोई पास वास्त होगा ना अफ कोस डारलिंग ले वरी पास नहीं होई ये इंविटेशन देखो इसका तो माए बे अजा रुप्या आपके आज तू थाउजन रुपीज तू थाउजन उदर तो एक से एक हैंसम से हैंसम अच्छे से अच्छे लड़के लोग आते हैं अच्छे लड़के लोग आते ह है सुनो चाचा और क्या करना है बिटे लंबाई लेलो लंबाई अच्छांटी आप घूम जाईए ओके जा लें अब भ्राम जी ये लीजे चलो कहा जाओगे घर जाओंगा अरे बैठो यार मेलवेल देखते हैं बाईका और तुम भी कमाल की चीज हो ये जवाई जानी ये उम्र और एक दम चंड़े चंड़े क्या है ब्रम जी ये काम तो अपनी पसंद का है नहीं यहां तो सिर्व अपना फर्ज न भाना है अरे भाईया जिस हाल में रहो खुश रहो खुशी तो अपने मनपसंद काम से होती है अब अपनी किसमत में ड्राइवरी लिखिया है तो वही कर रहा हूं हाँ वो किसमत से याद आया वो पंडिच जो तुमें मिला था उसने क्या कहा था सपनों की बातें कर रहा था जिनका हकीकत की दुनिया से कोई रिष्टा नहीं ने ने वो पंडिच तो कमाल की चीज़े यार बाइगाट जो कुछ उसे मेरे बारें बताया था ना सेंट पर संट करक्त निकला और फिर हमारी फिल्मेंडर्शी के लोग तो महोरस से लेकर रिली यही तरक्की अरे तो बाइगाट पकड़ो कोई लड़की और कर लो तरक्की लेकिन ऐसी लड़की तो किसी बड़ी जगह में मिलेगी और मैं ऐसी बड़ी जगह में कैसे जा सकता हूं कैसे जा सकता हूं अरे बाइगाट निकल पड़ी दिपक तुमारी तो निकल पड़ी यह देखो यह देखो नेवी चेटी बाल का प्रोग्राम जाओ जाओ लेकिन अरे लेकिन लेकिन कुछ नहीं बाई गॉड अब तो गॉड भी यही चाहता है तभी तो कार्ड यहां और साब आउंडोर में पाई गॉड यार तुम तो ऐसे देख रहा हूं जैसे मैं हवा से बाते कर रहा हूं क्या फायता अब्रहम जी अपने पास तो ऐसी जगा जाने के लिए कपड़े भी नहीं है कपड़े बाई गॉड कपड़े भी को प्राब्लम है चलो विरसाथ आज आज आओ आओ आना यार ये रामलखन के ये हिरो के ये परिंदा के आओ बाई गॉड पसंद कर लो कोई भी शांदार शूट मैं ये ये सब तो सर्जी के सूट हैं तो क्या होगा नहीं मुझसे नहीं होगा बाई गॉड तुम तो ऐसे घबरा रहे हो जैसे किसी का मडर होते हूँ दे अरे बेटा घबराने से काम नहीं चलेगा ये जो कपड़े हैं ना ये सब शूटिंग के कपड़े हैं अरे ये शहिंशा के अलमारी है शहिंशा की और अपने साब जी किसी शहिंशा से कम है क्या एक बार जो कपड़ा पहन लिया उतार दिया उतार दिया उनको क्या कपड़ ये लो ये ये लो ऐसा चांस बार-बार नहीं मिलता जाओ भ्रम जी कपड़े मिल गए कार्ड मिल गया लेकिन उसका क्या ओ हाँ उसका भी बंदोबस हो जाएगा ये है साब जी का क्रेडिट कार्ड किसी भी 5 Star होटल में दिखाना बिल सााब जी कार्व में ओर साब जी के इंपोर्ड़ कर तो ही तुम्हार पास जाओ प्रिंस की तरे जाओ और की की तरे कुईन लेके वापस हाऊ जाओ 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 सुनो, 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 अगर तुम्हारी किसमत चमक जाए, तो मुझे अपना पार्ट टाइम सेक्रेटी रख लेना, बाई गौड, दिन में साब जी के साथ, शाम को तुम्हारे साथ, तुम्हारा सोना ही सोना, मेरी चांदी ही चांदी ही खुबसूरत है, हैंसम है, कार कम से कम पांच लाग की होगी, कार तो शांदार है, अमीर भी होगा, मेरे सपनों की रानी, ऐसे ही होनी चाहिए, यह तो गुलू से भी कहीं ज्यादा हैंसम है, अगर यह मुझे मिल जाए, तो मेरी तरक्की को कोई नहीं रोख सकता मेडम, आप अपनी कार निकाल लीजे, हां, हां निकाल दो मेडम, कार्ड देखे, बगार हम किसी को अंदर नहीं जाने दे रहे, इसमें, इसी में तो रखा था कार्ड, अरे, दो हजार का कार्ड मैंने इसी में रखा था, मुख कीजिए, मेडम, आप अपना कार्ड एक तरफ खड़े होकर देखिए, उदर चाहिए आप, प्लीज, अरे, तू मेरे को नहीं पचानता है, मैं पिलुवाध्या हूं, पिलुवाध्या, फिल्म, स्टार, अरे मेरे को तो सब लोग पचानता है, हाई ना हम आपको देखा है हां देखा होगा आपको है मैं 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 राजा रंजीत सिंग आप जहपर की खांदान से हूँ यह तो राज कुमारी है दिपक संभलकर अच्छा मौकाय फिर नहीं मिलेगा तो मैंने जरूर आपको किदर भी देखा ही होगा मैडम आप हमें क्यों बार बार संग कर रही है अरे मुझे अंदर जाने दो नहीं तो मैं सारी ओमर कवारी रह जाओंगी अकेली है इससे पहले के कोई उसे मिले बहुंचा आपका नाम आपका नाम जोती क्या मैं यहां बैच सकता हूँ? जी हाँ, शूर, वाय नाट, प्ली सिट थैंक्स, आप बंबई में ही रहती हैं जी कहाँ? जारसल, मैं बंबई में अपनी सहली की आती जाती रहती हूँ मेरा पर्मेंट अडरस तो.. जैपूर आपको कैसे पता चला? अभी भात? आप भी तो कह रही थी, क्या आप महराजा रंजीत सिंह आप जैपूर के खांदन की हैं? हाँ, और आप? मैं? मैं तो बंबई का रहने वाला हूँ लेकिन मेरा बिजनस इतना फैल चुका है कि मेरा एक पैर इंडिया में है और दूसरा लंडन, जापान और अमेरिका दर असल मेरा बिजनस आल ओवर दे वर्ल्ड फैला हुआ है जी, जी, जी आप क्या तराजों में तोल तोल कर बातें करती हैं? क्यों? क्योंकि मैं ही बोले जा रहा हूँ और आप हैं कि आप सिरफ जी, जी किये जा रही हैं? वो क्या है कि ये हमारी पहली मुलाकात है ना? मेरी आदित है कि मैं खुलते, खुलते, खुलती हूँ और मैं मिलते ही सच कहूं आपको देखने के बाद ऐसा लगता है जैसे कि मैं आपको पहले सही जानता हूँ कुछ अपना पन और मुझे भी आप खयर नहीं लगे थैंक यू वेरी मॉच लेडीज एंड जेंटलमेन देखिये तकदीर से अब किसको क्या मिले देखिये तकदीर से अब किसको क्या मिले आँखों में जुस्तजू लिये बैठे हैं सामने जेहां दोस्तों नेवी चैरिटी बाल की इस खूबसूरत मैफिल को आज हम हिंदोस्तान के दो मशूर अफ मारूफ कलाकारों से शुरू कर रहे हैं और हमें उमीदी नहीं बलकि पूरा विश्वा से कि आप इन दोनों कलाकारों के दिलकश और पुरकशिश आवास के सोज और जादू से जरूर मुतासिर होंगे अपने दिले जार पर हाथ रख लीजेगा क्योंकि ये दोनों ही कलाकार आपके सामने बहुत भी खूबसूरत युगल गीत पेश करेंगे जी हाँ ये हर दिल अजीज कलाकार है कुमार शानू और अलकायागनिक और इस खूबसूरत गीत कुछ जादू इस संगीत से सजाया है नदीम शवर ने प्लीज गिव दम बिग घंड कर दो कर दो कर दो कर कार दो कर दो कर दो कर दो में प्लिज सकते है प्रणी को फृबसूरत ने शो कर दो ये दुआ है मेरी रब से तुझे आशिकों में सबसे मेरी आशिकी पसंद आए ये दुआ है मेरी रब से तुझे आशिकों में सबसे मेरी आशिकी पसंद आए मेरी आशिकी पसंद आए ये दुआ है मेरी रब से तुझे दोस तो में सबसे मेरी दोस की पसंद आए मेरी दोस की पसंद आए ये दुआ है मेरी रब से तुझे आशिकों मेरी दोस दोस आए तू हुसन के रंगों से लिखी हुई घजल है तू प्यार के दर्या में खिलता हुआ कमल है ये दुआ है मेरी रब से तुझे शायरों में सबसे मेरी शायरी पसंद आए मेरी शायरी पसंद आए ये दुआ है मेरी रब से मेरी दिन के आएने में तस्रीर है तुमारी मेरी दिन के आएने में तस्रीर है तुमारी अब तुम्हें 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 हो जिन्दगी हमारी ये दुआ है मेरी रब से तुम्हें सादगी में सबसे मेरी सादगी पसंद आए मेरी सादगी पसंद आए मेरी दिन के आएने मेरी रब से मेरी रब से तुझ से नजर मिला के मत होश सिंदगी है दिल रात मेरे दिल पे बस तेरी बेखुदी है ये दुआ है मेरी रब से तुझे दीवानगी में सबसे मेरी दीवानगी पसंद आए मेरी दीवानगी पसंद आए ये दुआ है मेरी रब से तुछे आशिकों में सबसे मेरी आशिकी पसंद आए मेरी आशिकी पसंद आए मेरी शायरी पसंद आए अच्छा मैं चलती हूँ आप इतनी जल्दी जा रही है दरहसल लेट नई की परमिशन ज़रा कम मिलती है और आज मैं अकेली हूँ और आप आपके जानने के बाद तुम्हेरे लेट फंक्शन बेमजा हो जाएगा और दरहसल रात को मेरे आउट ओ इंडिया से बहुत सारे कॉल आते हैं क्योंकि यहां रात तो वहां दिन इसलिए मैंने सोचा काम पहले आराम बाद में क्या आप मुझसे दोस्ती रखना पसंद करेंग अगर आप चाहे तो जी चाहने को तो मैं खेर कब मिलोगी जब आपको फुर्सत मिले तो आप अपना टेलेफोन नंबर देती चीए जी 648-2467 648-2467 दिल के कंप्यूटर में फिट कर दिया जी और आपका मेरा नंबर लेकर क्या फायदा एक जगा होंगा तो ही तो मिलूगा पेकार में आपकी उंगलिया डायल करते करते सूच जाएंगी मुझे तो खुद मालूम नहीं कि कल मैं कहा हूँगा लेकिन आप कहा हैं मुझे पता है है या नहीं जी है मिलते हैं मिलते रहेंगे गुट नाइट गुट नाइट लुट नाइट यह प्युट नाइट जाएट आया लुट दिल में जो सोचा था तुम बिल्कुल वैसी हो मुझसे करोगी क्या तुम दोसिती दिल में जो सोचा था तुम बिल्कुल वैसी हो मुझसे करोगी क्या तुम दोसिती दिल में जो सोचा था तुम बिल्कुल वैसी हो मुझसे करोगी क्या तुम दोसिती दिल में जो सोचा था तुम बिल्कुल ऐसी हो मुझसे करोगी क्या तुन तो सिपी दिल मेरा तुझ को ही चाहे जाने क्या मुझस को हुआ है दिल मेरा तुझ को ही चाहे जाने क्या मुझे को हुआ है रहना सकोगा तेरे पिन ये एहसास होने लगा है दीवाना है ये दिल बस तू ही है मनसी तेरे मुझे एक नजर प्यार की दिल में जो सोचा था तुम दिल कुल ऐसे हो मुझसे करोगी ये तुम दूससी मुझे बेवकूब बना के आंटी ये मेरी कार लेकर चली गई क्या चूती ये क्या कह रहा ममी ये जूट क्याता है मैं कोई कारवार लेकर नहीं गई बलकि उसे खुद अपनी कार एक पार के पास घरी की और का अभी आता हूँ मैं समझी कोई आइस्पीव आइस्पीव लेने गया होगा लेकिन ये जो गया जो गया मैं एक घट्टे तक बाप बैठी रही और चाचा आप तो जानते हैं अकेली लड़की एक कार में बैठी हुई कितने लोग तिर्छी आखों से देखते रहे यू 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 और गुंड गुलू को चाहती है ना, अगर मैं कәती तहब को दुख होता लेकिन अटि… ये बहुत गलत बात है गुलू, तुम्हें ऐसा नहीं करने चाहिए था लेकिन अउंटी, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है, ये जूट बोल रही है इक दो, तुम्हें कुछ याद नहीं रहता, दो मिरिट पहले की बाद भूल जाते हूं . देखो मा अभी-अभी मेरे मामी से क्या कहा ? आप गुलु को डाश है, अगर मैं कहती तो आपको डाश होता. बोलो मेरे क्या कह आप गुलू को डैश है, अगर मैं कहती तो आपको डैश होता, येले, आप गुलू को प्यारी हैं, अगर मैं कहती तो आपको जूट होता, देखा, क्या खाक देखा, फुलकड कहीं के, मैंने कहा, आप गुलू को चाहती है, अगर मैं कहती तो आपको दुख होता, ओफ, अगर ऐस तो मैं कल के लिए I'm very sorry. देख अमा, चलो मैं तुम्हे नैचरोल आइस्क्रीम खिलाने लिए चलता हूँ. गुलू, ये क्या कहते है, कुछ होश है तुम्हे? नैचरोल आइस्क्रीम आणटी, उधर एक दुकान है उसका नाम है और मैं प्रॉमिस करता हूँ आणटी, इस बार मैं गाड़ी से नहीं उतरूँगा. नहीं चाहिए तुम्हारी आइस्क्रीम आइस्क्रीम. आणटी देखो ना, जो हो गया सो हो गया, मैंने कल की बात की माफी मांग ली न, अब जब खाता हम. हाँ बिटा, खतम वतम कुछ नहीं, मैं तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाने वाली, मुझे मेरी इज़त प्यारी है. आणटी आप प्रीक समझाओ ना, देखो ये मुझे ऐसी नाराज हो दिए है, मैं समझाती हूँ थे ना, आणटी प्ली जोती, मैं दीपक बोल रहा हूँ, हाई, कैसे हो, I mean कैसी हो, कैसी हो तुम, मैं दीपक बोल रहा हूँ, दीपक, पता है, समझ गया, वहाँ कोई है, हा जोती, मैं तुम से मिलना चाहता हूँ, कब, अभी, का से बोल रहे हो, I mean बोल रही हो, मैं दाज महल होटेल से बोल रहा हूँ, अच्छा, तुम्हे नाच्रल आइस्रीम पता है, हाँ, पता है, लेकिन मुझे यहां से आने में कम से कम आदा घंटा तो लगे गई, कोई बात बही, मैं तुम्हे वा मिलती हूँ, ओके, बाई, गुलू, मैं तुम्हारे साथ आइस्रीम खाने के लिए तैयार हूँ, येल, इसलिए, कि मैं नहीं चाहती कि मेरे इंकार से मेरी ममी को तकलीफ हो, ये दुख हो, मैं अब भी कबड़े बदल कर आती हूँ, बाई, याहू, मैं गाड़ी में हूँ, अच्छा सुनो, जाओ, आईस्रीम लेकर आओ, तुम लेकर आओ, तुम्हें शर्म नहीं आएगी, येले, मुझे शर्म क्यों आएगी, लड़की आईस्रीम लेने जाए, और लड़का गाड़ी में बैठा रहे, मैंने आँटी से प्रॉमिस किया था कि गाड़ी से नीचे नहीं उतरूंगा, इडियट, गाली मत दो, तो फिर आईस्रीम ले करा तूं, लेकिन आउंटी से नहीं किया न कि मैं गाड़ी से नीचे उतरा था, अच्छा बाबा नहीं कहूंगी, जो लेकर आओ, कौन सी आईस्रीम लेकर आओ, जो तुम्हें पसंद हो, जो मुझे पसंद हो? चलो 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 जली चलो लेकिन वो लंगूर कौन था ये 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 तो मेरा बोडी गार्ड है बोडी गार्ड हाँ वो क्या है ना आजकर दॉलोड की लालजवे बहुत से लोग पीछे पड़ जाते हैं तो मामी ने उसे मेरे साथ कर दिया ये बात है जोती अगर मैं तुम्हारी दॉलत के पीछे पड़ जाऊं तो तो मैं तुम्हारी दॉलत के पीछे पड़ जाऊंगी अभी जल्दी चलो कहीं वो आने जाए राइट आंस्क्रीम खाड़ी के साथ मेरी जोती को भी ले जा रहे हैं जोती जोती मेरी जोती ये अंदर जोती जोती आई से दिमी भई ये ले मेरे प्यार में मेरे इकजार में चच सच का तुम ने का दिया कभी भुला कभी याद किया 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 मेरे प्यार में मेरे इंतिजार में सच सच को दिल ने क्या किया कभी भूला कभी याद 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 किया कर दो किया कर दो दो कर दो सर पे मेरे हाथ रख तू मुझे को बता एक बार कैसे कटे तेरे जिन कैसे कटी तेरी राख कुछ में चली कुछ दिल चला खुद में नहीं कोई बस चला और बताओ क्या साजा में चली दिल चावे आख मल-मल तेरी ये रोई मेरे की दार में सचना मेरे प्रार में सच सच आख मने क्या क्या कभी भूला कभी आज किया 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 झाल कभी आज उपने किया आज किया च्ठकान कि आज किया आज किया आज किया जीना मेरी है मुझे का नजरों से अब दूर होके सब कुछ भुलाना है मुझे का तेरी मुआबद निखोके मेरी जिन्दगी मेरी जान तू मेरी बेखुदी अर्मान तू सुन ले मेरी जान जाना इन धकनों की सदा अब न जुदा कभी होना मेरे इकरार में सजनी मेरे प्यार में सच सच कहो दिल ने क्या किया कभी बुला कभी याद किया कभी बुला कभी याद किया कभी बुला कभी याद किया करार अब आए कर आए जो डोर कर तो क्यों इसलिए कि अगर भी घरवालों ने मुझे एक अज्रिमी लड़की के साथ देख लिया, तो मेरा घर से बाहर निकरना बंद कर देंगे, और उस बोड़ीगार ने ख्या हंगामा कर दिया होगा, पता नहीं. जोती, फिर कब मिलेंगे? जब तुम कहोगे. तो ठीक है, ऐसा करना तुम मेरे फोन का इंतिजार करना, ओके? अब इंतिजार के सिवा मेरे पास दूसरा काम ही क्या है? अब तुम जाओ. नहीं, तुम पहले गेट में दाखिल हो जाओ, फिर मैं चला जाओंगा. ओके. वॉच्पन, कड़े हो जाओ. क्या हुआ? क्या हुआ मडम, क्या हुआ? यह क्या? यह क्या? दस रुपया तुमारे लिए, सलाम करो. सब्सक्राइए, रिक्षा. निक्षा, रोको! कि साथ बंग्या चल्दी चलो हम तो अपना सर आपके हजूर में छुकाय खड़े हैं आप हो तो सहारा आप ना हो तो भी सहारा आप तो रोशनी के मिनार हैं जो भटके होई को रासा दिखाते हैं हा आइप कोन बटक दीरस वाइप कौन मैं बटक और सब्सक्रा देकर में लेकिन आपकी महब्बत ने मुझे जिने का तरीका सिखा दियेकर तरीका तो हर को या बता सकता है लेकिन जो सही जी है उसी के बात में असर पैता होता है यही बात तो मैं कहना चाहता हूं सर आपके बात में भी असर है और आपके जीने का स्टाइल भी निरला है अच्छा तो यही बात तो मेरी तस्वीर से कह रहे थे जी हां जी नहीं सर वो क्या है कि आपके सामने हिम्मत न नहीं हूँ चलो अच्छा वा तुमने मेरे सामने मेरी तारिफ नहीं किये वरना मुझे ऐसे लोग बिल्कुल पसंद नहीं है जनके लिए हमारे इंडस्ट्री में एक स्पेशल लव्स है चमचा और वैसे भी मैं हाथ से खाना पसंद करता हूँ चमचा तो हरे की मुह में जात अगर वो किसी और की कापी करें तो इसकी कोई एहमियत नहीं रहती और एक बात तो बता ना भूल गया इन कपड़ों में तुम किसी हिरो से कम नहीं लग रहे है थैंक यू सार और सुनो यह सूट मैंने किसी पिचर में पैना है तल इसकी जरूत पड़ेगी अपने साथ ले तो कहो ना कहूंगा तो कहोगी कि मेरा बेटा है दीपक के बारे में हाँ उसी के बारे में आज उसको देखकर मेरा सर फक्र से तन जाता है एक आर्किटेक्ट की डिग्री लिया हुआ लड़का अपने बाप की जिम्मेदारियों को कितनी खुबसूरती से ने भारा है एक ट द्राइवर की नौकरी करने में भी आज उसे कोई शर्म हैसूस नहीं होती। वो किसी का मोहताज नहीं रहेगा। वो अपने कदमों पर ख़ड़ा हो चुका है। उसकी तरक्की को कोई नहीं रोक सकता। चाहे उसके बिच कोई भी आ जाये। कोई भी। अरे गुल्लू, तुम कहीं फैंसी ड्रेस कॉंपटिशन में हिस्सा लेने जा रहे हो। मामी से कह देते हैं, वो तुम्हारे लिए बंदर से लेकर जोकरतर का द्रेस बनाकर देती। मैं फैंसी ड्रेस कॉंपटिशन में नहीं जा रहा हूं। मेरे पास सर्वोद्यमित्र मंडल के दो बास हैं, एक तुम्हारे लिए, एक मेरे लिए। मैं और तुम्हारे साथ। माई फोट। अंटी मामी, ऐसी हालत में मैं इसके साथ जाकर अपना तमाशा नहीं बनाना चाहती। जोती, प्लीज। मेरे बेट में सर्दर्ध है। ये ले। तुम्हारे साथ जा जाकर मेरा भी दिमाख चला गया है। के रकुछ आरती हूँ, और बख कुछ रही हूँ। अब मैं तुम्हारे साथ जाओंगी ही नहीं। अंटी, प्लीज आप समझाएए नहीं। प्लीज। जोती आप तुम। हलो। जोती। ओ दीपंती। हाँ, मैं ही बोल रही हूँ। क्या कर रही हूँ। कुछ नहीं। अगर तुम साथ हो तो… ठीक है। तो तुम मुझे सर्वोद्या मित्र मंडल में मिलो। तो ठीक है। मैं तुम्हारा बाहर गेट पे इंतजार करूँगा। ओके, बाई। गुल्लू, जब तुम फ्लीज बोलते हो न, तुम्हें मजबूर हो जाती हूँ। क्या। अब तुम इतनी ही जित कर रहे हो, तो मैं तुम्हारे साथ आने के लिए तयार हूँ। येले। शराफट से, मैं चेंज करके आती हूँ। याहू, मैं गाणी में हूँ। पागली है। ओके, लट्स गो। गुलू, काड़ी तो पाक करके आ। येले। तुम नहीं रुको, अभी गया। काड़ी पाक करके आया। ओके। गुलू गया। जोती, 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 पास तो उनके पास है। अरे, क्या बंडल माता है। अरे, वो, मुझे अंदर जाना है, गर्मा फिलना। पीजाम मनरसने, हवाल देना। जोती, अरे, सूप करे चे, मारी टांदिक तरिये चे, अरे, सिकरटी, करे माता, जोती, मेरा पागल जिया ना बाले मेरी पेचे नी कोई न जाने मेरा पागल जिया ना बाले मेरी पेचे नी कोई न जाने ओ निंदुरा पेचे नाए मेरी अखियों से जीना किये दुशवार सपने साजन के मेरा जीना किये दुशवार सपने साजन के मेरा जीना किये दुशवार सपने साजन के सारी रहना मुझे तड़ पाए मेरी पेचे नी कोई बढ़ाए ओ सारी रहना मुझे तड़ पाए मेरी बेताबियों को बढ़ाए ओ चैन चुरा के ले गए मेरे दिल से जीना किये दुशवार सपने साजन के मेरा जीना किये दुशवार सपने साजन के मेरा जीना किये दुशवार सपने साजन के जीना किये दुशवार सपने से लाली चुनर उसके सर पे सजा के लाओंगा मैं अपनी दुलहन बना के लाओंगा मैं अपनी दुलहन बना के वो तो बसी है मेरी सासों में तस्वीर है उसकी आखों में उसकी आखों में आखों आखों में से जिस जेगी यार एक दिन कलियों से लाए है मेह की बहार अपने साजन के लाए मेह की महार अपने साजन के लाए मेह की महार अपने साजन के हो मेरा पागल जिया ना आले मेरी बेचे में कोई रजाने सारी रहना मुझे तड़ पाए मेरी बेतापियों को बढ़ाए हो निंदुरा के ले आए मेरी अखियों से चैन चुरा के ले गए मेरे दिल से जिना की ये दुश्वार सपने साजन के मेरा जिना की ये दुश्वार सपने साजन के हो ओ मेरा जिना की ये दुश्वार सपने साजन के मेरा जिना की ये दुश्वार सपने साजन के हुआ है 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 इस निए जलक्ति लट्कियों के नाजों कहातों में इतना अध्य है पहली बार पता चला अरे कहां कहां मार लगें बता था क्यों तो दे दिया है सारे तिन हजार में लिया था सारे साथ हजार में बेचा है चार हजार रूपिय का मुनाफा किया है और तुम ऐसे हालत में चैले आये शरम के क्या बात है गारी में नीचे का पॉर्शन थोड़ी दिखता है उपर का पॉर्शन दिखता है लोगों को लगा होगा जैकी श्रॉफ जा रहा है यहले जैकी श्रॉफ आइने में शकल अंग दुखता है अरे तेरा आकासवानी का पंचनगी पूराम बंद कर और यह बता के किसने मारा है अभी भाई को फोन करता है जिंदगी में एक ही तो पीस मिला है इसका भी पब्लीक ने डिपार्टमेंट दिस्टूर बना दिया अरे पूछो पूछो इसका शकल किसने ख करेगी ना लालू चूप बन मैं चूपड़ा हूंगी गुल्लू जोती तुमारे साथ थी कहीं तो मेरे साथ थी और वाइक लंबे बाल वाले पिल्ले के दाथ घूम रही थी अरे इसके दिमाग का इलाज कड़ाओ यह तो काम से गया है मैं इसको हंकांग लेकी जाता है नह कुछ ही दिनों मैं लाइसेंस मिल जाएगा तुम मड़ाने का बंगले को जानते हो ना जी उससे तुड़वा कर वहां पर कोई नहीं डिजाइन बनाओ जी और काकाजी ड्यूटी पर आते ही तुम अपना काम शुरू करते हैं जी राजेंस को जानते हो जी ठीक है वो तुम अग्या को जी बंगले पर मिलेगा जी माइन उसे तुम्हारे बारेबिंपार कर लियू हो तुम्हारी मदद करेगा जी ये तुम चीजज़ी करते रहो गया कि उसके आगरी बी कुछ बोलोगे जी पिर जी क्या बब कोई only सर बात नियुन और फिर ये बार्बार घरी क्यों तो फॉन दिख रहो वो तो ऐसे ही सर जाना क्या नहीं हा कहीं est dard अधिव गयराज में 256 क्यों कार्की त्यूनिंग करवानी अधियो नיס वो क्या है कि कार तो हम्हाइज चोड़ा थे उनके भरोसे पर लेकिन वह अपनी पसंस से कां करते नी तो मुझे चलानी ciao इसलिए मैं खुद अपने सामने कार की टुनिंग करवना चाहता हूँ कोशिश कर जल्दी आने कि लॉर्यों मुष्टा कर रहा है मुझे उनके साथ भाल जाना है लेकिन सर वहाँ पर कितना वक्त लगेगा गैराज वालों पर कोई भरोसा नहीं ठीक है इस शेटी और उस खन्ना ने आपकी गाड़िया रिपेर करकर इतना माल बनाया इसनी प्रापर्टी बनाई है कि पूछो मत मैं तो कभी-कभी सोचता हूँ अगर मैंने भी एक गराज खोल लिया होता तो अब तक दस-पंदरा पेटी का मालिक बन जाता मैं करेंसे बाते तो गर्यशनों कि अधिकल लेता हूँ और ये संटरी शिन खोल रहता है Арne यह किसका बल यह जो है ना जी वो होटल की किते ना मॉलो운 नहीं इतना कैसे हो गया भाम है इचले मैंने 20 दिन में आउट्डोर में था, कही हैं, तुम तो नहीं? मैं तो कभी होटल में खाना खाता ही नहीं, मैं तो सिर्फ पूरूसर का कहता हूं लगता है मेरे नाम पर कोई और आख्श कर रहा है इतना सब? जोती, तुम इन में से बस एक-एक चीज ले लो तो पूरा पैसा वसूल हो जाएगा लेकिन ये तो पैसे वेस करने वाली बात है ये तो अपना स्टाइल है और फिर ये सब तुम्हारे लिए है, हमारी तरफ से तो कुछ भी नहीं है तुम चाहो तो ये होटल भी खरीद दूगा तुम्हारे लिए तुम्हारे लिए बस वाचार सिंग करने है बैट के डिसकस कर लेते हैं जब तक सब आर्टिश का पता से लेगा Excuse me जी वो ग्रेव हंड़ा में को ना है? वो उसमेंसे लड़का लड़की उतरे हैं रेस्टरेण में बैठे हैं लॉरी जी मैं ज़रा जाकर आता हूँ बढ़ना चले समझे जैकी के साथ तो हमारे बिजनस टर्म्स है दर असल जैकी का बिजनस और कारों का फैनलेंस तुम अहीं करता हूँ तभी तो हर दो महिने के बाद उसके बास कोई ना कोई नहीं इंपोर्टिट कार अले तुम्हारे पास भी तो एक सेग कार है उन्हीं की बदौलत है मतलब मेरा मतलब यार का शौक मैंने चुरा लिया है जैकी हमारा यार है ना अरे हाँ याद आया मेरी कुछ रेलेटिव्स बैंकोक से आये है उनको जैकी से मिला दोना वो सब उनके फैन है और मैं भी अच्छा इसमें कॉमसी बड़ी बात है जैकी को तो यू चुटकी बजाके बलाऊंगा और वो यू हाजर हो जाएगा हाँ जैकी बात हुआ जैकी अहीं अच्छान फ्रामोश भोके बास मेरी हम दर जिगा तूने मुझे यह तिला दिया लेकिन सार लेकिन क्या अपनी आउकार दिखिए तुने जो इस दिर्की को मेरी कार में लेकर यहां पर अग्या कि मला ने आया है वो भी मेरे परसु से क्या जस आदमी के पास दंग धकने के लिए अपने खुद के कपले ना जो चोरी करके मेरे कपले पहनता हो जो मेरा क्रेट का इस्तमाल करता हो उससे जूटी शान दिखाने के लिए सजा मिलनी चाहिए लेकन सर मैंने तुम्हें इस शरीफ ड्राइवर का बेटा समझकर इतनी इज़त दी और तुम्हें उसका नाचाहिस फादा उटा है एक मासूम लड़की को भासाने की कोशिश कर रहे हैं तुम्हें द्राइवर का बेटा यह मेरे बंगले के पीछे सर्वन्स क्वाटर में रहता है सर्वन्स क्वाट इस शरीफ को खरी दे की कोशिश की क्या हो अधीबक कुछ रहे है और दोस्तों में क्या पा मेरे लिए ना यार शीज तू मच वारा और मेरा टेस्ट पिलकुल एक ही जैसा है ग्रेट आपकी उमर बहुत लंबी है उमर लंबी हो या चोड़ी इसप और शान से गुज़नी चाहिए राइद दीबक जी इतना पसे ना क्यों शटकुछ तीखा खालिये जाद है वैसे आज फुरसत किसे मिली तुम्हें ये तो मेरे लिए फुरसत नेकाल लेते हैं वरना जैइक कदम में तो एक पॉरन में बिल्कुल मेरी तरह कभी इंडीक और वो आउड़ोर हाँ कभी उस अंपिस में कभी इस तूडीयो में कभी स्टूडियो में हाँ चबी तो इनोंने अपना फोन अमोर तक नहीं दिया मुझे अच्छा दीपाग, तो मेरा क्यों नहीं इसनमाल कर लिए फॉर नमबर? जी? मेरा मतलब है हम दोनों इतनी similarity जो है हाँ, वो तो है इसलिए आप दोनों की दोस्ती बिजनस में बदल गई और यह आपको finance करने लगे है इन्ही के financier तो मैं जोकुछ हूँ, बढ़ना तो मैं बरबाद हो गया होता राइट दीपाग, आप शर्मिंदा कर रहे है शर्मिंदा तो तुनी मुझे कर दिया, मैंने ते लिए क्या क्या सोचा था Anyway, bye, bye Excuse me sir, autograph please Sure, why not, क्या ना मैं आपको? Jyoti Jyoti, nice name Jyoti, क्या तुमें इनसे शादी कना चाहती हो? Ji घबराने से काम नहीं चलेगा, अगर हाँ है तो कह दो, मैं जाके इनके घरवालों से बात करूँगा आया ना, हाँ आया ना? हाँ Great Okay, see you soon फुरसल मेली तो फॉन करना, वैसे भी मैं तो फॉन करने ही वाला हूँ Bye Excuse me Sir उनका बिल मेरे अकाउंट में Yes sir नहीं भी बोलता तो भी मेरे अकाउंट में आता Dipak ए दिपक दिपक काम पे नहीं जाना है? तो फिर चलो उठो क्या हुआ तो चलो उठो क्या हुआ लक्षमी कुछ नहीं चल उठ जल्दी तयार हो जा अरे अगर साब जी को कहीं जाना होगा तो देर हो जाएगी चल बिटर तयार हो जाए जल्दी होता हूं बापू कमाल का लड़का है भाई जब जाने यह तो सुष्टी क्यों कर रहा है चल उठ चल दीपक दीपक अरे काओ यार हरे आहो ब्रहम बाबू सब खहरियत से तो है अरे अभी तक तुम सब खहरियत है लेकिन अगर दीपक लेट हो गया ना बाई गॉड गणवर हो जाएगी दीपक अरे जल्दी कर यार साब जी को गोल्फ ट्रॉप जाना है जल्दी आ सॉरी सर आईए सर जी आप नहीं आप अंगला समाली जी मैंने वह जितना कहा उतना करो जी कुछ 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 पालुत पुलत। जानते हों तुम्हें क्यों लाया हूं? तुम्हें जिन्देगी की हकीकत बताने के लिए यह समझाने के लिए के जूट की रोटी पर आश्क करने से पहले मेहनत की कमाई कमाना सीख लिए जा वो बॉल लेओ जी वो बॉल ले करो सर मेरी नरम दिली को तुमने अपनी जूटी शान और दिखावे के लिए इस्तमाल किया उसका मुझे अफसोस नहीं है अफसोस इस बात का है कि तुमने मेरे भरोसे को ठेस पहुचाई है जा बले करा सर सर एक पड़े लेखे ग्राजयोट होने के बावजूद भी तुमने इतनी गिरीवी हरकत की अज तो मेरे नजर में बहुत ठोड़े हो गया है क्यों क्यान था आपकी वज़े से सर मेरी वज़े से सर उस दिन इंट्यूवी में आप हीने तुखात था कि जब आपके जेब में पैसे नहीं थे तब भी आपका स्टाइल यही था बड़े कॉंफिडेंस से बात करते थे चाहे आगे कोई भी हो सर आजकल की लड़कें सरफ स्टाइल को देखती है पॉकेट में पैसे को नहीं तो मैंने भी सोचा के कि तुम मेरी स्टाइल अपना कर मेरी तरह बंजो क्या तुमने कभी यह सुना है कि मैंने किसी का दिल दुखाया है किसी को द्रुका दिया है कभी जूट बला है कोई सबूरत है तुमारे पास लेकिन तुम तो अपनी महबबत की तस्वीर को जूट की दिवार पर टांग रहे हो जो कभी भी गिर सकती है एक बाद याद रखना दिपक जिससे महबबत करो उससे जूट कभी ना बोले सर तो मैं अब क्या करो करना क्या है जा जाकर उसे अपनी हकीकत बता दो बता दो कि तुम कौन हो क्या करते हो विपक आज नहीं तुकल ये सच्चाई उसके सामने आ जाएगी फिर क्या सच्चाई से मुझ हो बना बुजदिली होती है और बुजदिल इंसान को मैं अपना दोस नहीं मान था लो हलो जोती दीपक कहा हो मैं तुमसे फोरण मिलना चाहता हूँ अभी हाँ अगर तुम आ सकते ही तो आ जाओ फ्लीज तुम कह रहे हो आना तो पड़ेगा ही तो ठीक है पामग्रोव होटेल के गेट के बाहर अपनी गाड़ी लेकर आना मेरी गाड़ी क्यों क्या हुआ कुछ नहीं मेरे पास गाड़ी नहीं है अच्छा ठीक है नो प्राबलम ओके गाड़ी गाड़ी कहा से लाओ गाड़ी लगता है अच्छ गडबर होने वाली है इतनी दिन तो उल्लू बनाये उसे हलो हलो अंठी मैं जोती अरे जोती बिटी कैसी हो तुम बहुत दिन हुए हमारी या नहीं आई आती हूँ झाल चाना तुम्हारे वेगर घर सुना सुना लग रहा है हम हाँ अटी गुलू है गुलू है न तो बुलाईए न हाँ बुलाती हूँ किसका फ़ुन है जोती का फ़ुन है जोती का? पुछ वह पापर रखाएगा चुप वो गुलू से मिलना चाहती है तो फिर मैं बात करता हूँ ना लगता है मामला पका है पका तो है लेकिन तुम पोन को हाथ मत लगाओ गड़बर कर दोगे नहीं लगाएगा ने इस घर में मार्शलो चलता है हमार ये कौरी की कीमत नहीं है हम तो गंग गंग चला जाएगा तो चले जाओ न अलो जोटी है कुलू मैं तो एकदम गलास अब क्या करूँ क्या हुआ कुछ नी कुछ नी मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ कब कहां कैसे तुम गाड़ी लेकर मेरे घर आ जाना अच्छा हुआ तुमने गाड़ी के लेखा, नहीं तो पैदल तो क्या मैं दोड़ते हुए आने वाला था गाड़ी लेकर आना हाँ, गाड़ी लेकर याऊंगा बाई याहू देखा है पहली बार, जोती की आखों में प्यार रोको, रोको, रोको आज ना तो मैं आईस्क्रिम लेने जाऊंगा, ना कपड़े चेंज करने जाऊंगा, मैं यहीं बैठूंगा मत जाओ, लेकिन पेट्रोल तो ले लो ये ले, पेट्रोल तो बहुत है फुल टैंक करो फुल टैंक क्यों? हम लोग लुग लॉगद्राइब पिछा रहे हैं ना ? पेट्रोल खत्म होगया तो लॉगद्राइब पर जा रहा है..., पेट्रोल खत्म होगए तो बहुत करबर हो ओचाएंगी इसलिए तो कह रहे हूँ लॉगद्राइब, लॉगद्राइब, वाद्राइब, यह ले यह ले acabar ही जटा है FULL Tंब यह ले हाँ यह ले दो तो न एекन्त्सटार हो तो मेरे पल्कुल मेरी ममी हो क्या? मैं तुम्हारी ममी हूँ ने-ने मेरा मतलब है के मेरी ममी भी ददी को ऐसी ओर्डर करता है तो Уबय अज़े ओर्डर करती हो ना तो मुझे बहुत अच्छा है अच्छा चलो पर्स देदो और तुम जा के मेरी ममी को फोन करो हाँ लेकिन ममी को फोन क्यों अरे हम लोग लॉग ड्राइफ पे जा रहे हैं न अगर देर हो गई तो केदर हमारी फिकर न करें मुझे हम आप ए पे आपिछ, लॉड्र जर्डे आपया यह तो कहने करेसे किरैं गुलूगा, चाहवी दे, चाहवी दे पर्मिशन गारंटेड पर्मिशन गारंटेड पर्मिशन वो गाड़ी कहां गई गाड़ी तो मैं हम सब ले गई और पैसे भी नहीं देखे रही है क्या लांग ड्राइव तुम्हें किसे मालूँ आंटी जोती ने मुझे खुदी तो कहा था जल्दी आज़ो लांग ड्राइव पर चलेंगे अरे भाई ये लांग ड्राइव क्या है ये ले इनको ये भी नहीं मालूँ कि लांग ड्राइव क्या है लांग ड्राइव मतलब लंबा रास्ता अच्छा तो ये लंबा रास्ता हम वो किसी सहली किया नहीं गई तुम्हें कैसे पता चला? मैंने उसके सब सहली किया फोन किया, वो कहीं भी नहीं है आउंटी कभी-कभी मुझे लगता है कि जोती किसी चक्कर में है कौन सा चक्कर? शाद कोई boyfriend boyfriend हमश आइसी बाजारी जबार इस्तेमाल करते वे तुम्हें शर्म महसुस नहीं होती? शर्म महसुस होती है, इसलिए तो अपने डाड़ी के बस नहीं किया चुपचाप आँटी को बताने के लिए आ गया बहुत अच्छा किया बेटे तुम ये बात अपने डाड़ी को बिल्कुल मत बताना लेकिन आउंटी कोई लड़का कभी कभी गुलू अब बस करो और यहां से जाओ उसी में तुम्हारी बैतर ही है अरे जाओ कैसे मेरी गाड़ी तो जोती के पास है जोती जाकर गाड़ी में बैठो तुम भीग जाओगी तुम भी तो भीग रहे हो अरे तुम्हारी तब्यात खराब हो जाएगी तुम्हारी भी तो हो सकती है जोती तुम्हारे भीग जाने से गाड़ी थोना ठीक हो जाएगी चलो जाकर बैठो तुम मझे ऐसे किन देख रही हो तुम दाफते हुए बाद अच्छी लगते हो जोती चलो जाकर बैठो ये रिक्वेस्ट है या ओडर ओडर है तुम ठीक है जामा तो पड़ेगा ही तुम गाली जल्ली से ठीकरो ये मेरा ओडर है ओफो अब जाओ भी कि कि अच्छी उडर थो गडर् है जामा जाद indicative कि अ कि अ कि अ यादिए जाल्म में अब है इस्ов कि औरहमा येड़ि है जम खातो भी कि weekly वेच्री उमें मेंवाओת, क्यों जाब Sm एाज भाज सकते है कि एत ऊ tief बीकि कर दो है मजा मेरी पाउं में ठाया है नशार मेरी विगाहों में मेरी आनसों भी हो तुम मेरी जिन्दगी भी हो तुम जाने आदा सुनों तुम जादा मेरी दिल की सदा आ रहा है मजा तेरी बाहों में ठाया है नशार मेरी निगाहों में मेरी आनसों भी हो तुम मेरी जिन्दगी भी हो तुम जाने आदा सुनों तुम जारा मेरी दिल की सदा आ रहा है मजा तेरी बाहों में ठायरा है नशार मेरी निगाहों में आ रहा है तुम जादा पुम जादा तुम जादा जादा आ रहा है यहाँ कारदा भी हो पीज़ कभी यहा कभी वहा किसे नहीं है दर कहाँ कहीं जलन तो गजटती नहीं सांसों की अदन जरा पास आ, मुझे को चैन आएगा आ रहा है मजा तेरी पाहों में चा रहा है नशा तेरी निगाहों में मेरी और जो भी हतन मेरी दिन की भी होता जाने आजार सुनो तुम तरा मेरे दिन की सरा आहा है मजा तेरी पाहों में चा रहा है मजा मेरी निगाहों में करते लिगाँ करते रहा है झाल झाल जवाँ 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 हसी समाँ जाने कैसी ये प्यास जगी क्या बेबसी क्या बेखुदी सारी तन में है आग लगी ये प्यार दिल को कितना तरपाएगा आ रहा है मना तेरी बाहों में अच्छा रहा है नशा मेरी निगाहों में मेरी आरजों भी हो तुम मेरी जिंदगी भी हो तुम जने आदा सुनो तुम जड़ा दिल की सदा आ रहा है मजा तेरी बाहों में च्छा रहा है नशा मेरी निगाहों में मेरी आरजों भी हो तुम मेरी दिल की भी हो तुम जने आदा सुनो तुम जना मेरे दिल की सदा मेरे दिल की सदा हाँ मेरे दिल की सदा जोती कहां गए थी तू? कहां गए थी तू? वो थी क्यों नहीं पता कहां गए थी? कहां मों गए थी? शालीली, क्या करें यह तू? मैं इस आवाया को जिन्दा कार दूंगी अरे शरम है कुछ है इसे? जवान लड़की रात रात बर घर से बाहर रहती है क्या? अगर किसी को पता चल गया तो मैं क्या मूधी खाऊंगी समझती क्या है मैं छोड़ दूंगी मैं इसके तुपले तुपले करणा शालनी आप पिश में मत आईए चीख ने चिलाने से क्या होगा? बच्ची अभी आई है किस वज़ा से तेरी हुई है? ठंडे दिल से पूछो इसे ठंडे दिल से? कौन से ठंडे दिल से पूछो? यह यह जवान लड़की के लच्छन है क्या? यह शरीफ लड़क्या करती है? जी, जिन्ते की पर दुनिया के सामने तन कर रही हूँ मैं हरे लोगों से आख मिला के बाद किये मैंने और यह सुवर यह मैंने नहीं, क्या कह रही हो? शालनी बस ठाओ कोई तुम्हारी इज़त खाफ में नहीं मिलाएगा इधर चप-चप खड़ी रहो मैं पुछता हूँ पीटी क्या बात हो गई थी? चप-चप गाड़ी खराब हो गई थी गुल्लो की गाड़ी लेके जारी की जरूर आती क्या थी? अगर दिखावा करने का इतना ही शौक है तो शादी क्यों नहीं कर लेती उससे फिर घुमती रहना उसकी गाड़ी में कम से कम मेरे सर से तो बोच उतने शाली नहीं, जब बच्ची ने एक बार कह दिया कि गाड़ी खराब हो गई थी तो टेलीफोन नहीं कर सकती थी घबराट में टेलीफोन का न भूल गई होगी बस बस चाचा बहुत हो गया आये आये शहजादे साहिब, कहा रास्ता खो बैटे थे अब अब चुब भी करो क्यों चुब करो, यह कोई सराय नहीं है कि जब जी चाहाँ चले आए और जब जी चाहाँ सर उठाय चले गए अखिर मेरा भी कुछ हाक है, मैं बाप हूँ, कोई सराय का मालिक नहीं हूँ क्या उल्फल वकी जा रहे हो? मैं बख नहीं नहीं हूँ इन लाट साब को यह पतह चल जाना चाहिए कि यहाँ यह अपनी मनमानी नहीं चला सकते बड़ी बड़ी दिग्रिया हासिल करने से कोई तीसवार का नहीं हो जाता है उसके लिए तामीफ चाहिए, शरीफों की तरह रहने का सलीका होना चाहिए अब जाने भी दो अजी जाने कैसे दूँ, सरा सरा खून सुग गया इसके इंतजार में हम गरीब हो क्या महबत के दिये जलते हैं उसी के रोशन में हम जीते हैं, सास लेते हैं तभी तो कोई नहीं सो है रात बार, देख बार हम बेचैनी से इसका यहां इंतजार कर रहे हैं और यह हमारी जिंदग्यों में अंधेरा पहलाएगा तो नहीं चलेगा लेके तो बिल्कुल नहीं चलेगा अपने दोस्तों के साथ गंग्रल्या माना नहीं गए थे वहाँ, अरे वहाँ देख वहाँ इतना बड़ा आदमी लेकिन फिर भी मेरे साथ जी के दिल में हम जैसों के लिए दर्द है सारी रच उनके कमरे की पठी जलती नहीं नहीं सोहे वह नहीं सोहे उनके दिल में तक हमारे लिए दर्द है और と思います यह कह रहे आप तो पुचती क्यो नहीं अशने दिपक कहा था तो रादबर मा, गाड़ी खराब गए थी देखु जी, दोस्तों के साथ गया था, गाली खराब हो गई उनकी गाली खराब हो गई थी दिपक, तुझा, थोड़ी दिर आराम कर जा क्यों जी, जवान बेटे के साथ ऐसी बाते करते हैं तो क्या करो लक्षमी मैं, क्या करो रात भर इसके इंतजार में मरता रहु मैं तुझे तो पता है, आज कल का जमाना अगर इससे कुछ हो जाता तो, मेरी तो तमरी तूट जाती कुछ ने होगा हमारे दिपक को भगवन हमारे साथ है, कुछ ने होगा उसे क्यों, अब तू क्यों हो रही है बस यू ही आसु निकल पड़े आप बहुत देर से बरदाश कर रही थी ना मैं जानता हूँ लेकिन हम कर भी क्या सकते हैं लक्षमी इसके तो अपने बच्चे होंगे न ताब पता चलेगा इसे हमारा दिपक बहुत समझदार है अभी तो वह चुप है उसे अपनी गल्दी का हैसास है अब वह ऐसा नहीं करेगा अब आप भी परिशन मत हुए आप थोड़ी देर आराम किजिए मैं आपके पहर दबाती हूँ चली हुआ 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 है शो शिकवा करो या शिकायत करो शिकवा करो या शिकायत करो तैमे तुझी से मुहवा करो पर मैं तुझी से मुहवा करो बावी बनू या बगावत करो पर मैं तुझी से मुहवा करो पर मैं तुझी से मुहवा करो बावी तुझी से मुहवा करो ये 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 गो आवी तू मुहाबत में अक्षर लडाई हुई है मगर ना कभी भी जुदाई हुई है मुहाबत में अक्षर लडाई हुई है मगर ना कभी भी जुदाई हुई है सारे जहां किसी दम मुझे को दे दे आजा सनम अपने गम मुझे को दे दे खाके ख़जा कहती हो सनम तुझ से में पहली बात नफ़त करो या अदावत करो नफ़त करो या अदावत करो पैमे तुझी से महाबा करो पैमे तुझी से महाबा करो करो जावत करो या जावत करो तुझी से महाबत करो मुझे को भी आता है वादा निभाना तेरे ये छोड़ दूँगा जमाना मुझे को भी आता है वादा निभाना तेरे ये छोड़ दूँगा जमाना मेरी निभाउंगी साहर की हस में तोड़ूंगी मैं सारी दुनिया की रस में खुशिया मिले प्यार में चाहे दम होंगे जुदा हम नया रुठूं या तुझसे शरारत करूं रुठूं या तुझसे शरारत करूं पर मैं तुझी से मुहाब करूं पर मैं तुझी से मुहाब करूं शित्वा करूं या शिकायत करूं बावी बनूं या बगावत करूं कर मैं तुझी से मुहाब करूं पर मैं तुझी से मुहाब करूं पर मैं तुझी से मुहाब करूं अब क्या बताओं साब जी कई दिनों से दीपा के एकदम चुपचाप सा रहता है ना वक्त से खाता पीता है ना सोता है वो पूछा नहीं कागा के क्या है क्या हो है नहीं मैंने पूछा साब जी लेकिन वो को जवाब ही नहीं देता एकदम खामुश रहता है समझ में नहीं आता क्या बात है अब जवान लड़के से जोर जबरदस्ती भी तो नहीं कर सकते ना और फिर अपनी उमर का भी लिहाज रखना पड़ता है साब जी वैसे वो आपका हम उमर है और आपसे काफी बेतकर लुफ है एक बार आप उससे पुछ कर देखे ना शायद आपको वो बता दे होँ अबुए यह जो तुम कर रहे ह। क्या ओ ठीक कर रहे है लेकिन सौर closely दिमना कुछनी क्या तुम जानते हो कि तुमारी खाम शीन से काका उर काज इब और क्या गजर ही हो तुमारी तीपक उनकी जिन्दगी है और तुमारी खामोश दिन क festival आनकी मोत मैं जानता हूँ सर जब तुम जानते हो तो फिर ये ये देरदास बन कर घुमने से कोई प्राब्लम साल नहीं होगा मैं तुम्हें पहले भी समझा चुका हूँ कि जो तुम्हारे दिल में है जो तुम असली हो वो जा कर उस लड़की को समझा दो अगर वो तुम्हें चाहती है तो तुम्हें किसी भी हाल में कबूल करेगी लेकिन सर मैं उसका सामना नहीं कर सकता शार माती है मुझे तुम पर 15 साल तुम्हारे तुम्हारे पापा ने मुझे दिये है मैं उटी किसी भी हाल में परेशान और बिर्बस नहीं देख सकता अगर तुम्में हिम्मत निये तो फोन नमर मुझे दो, मैं उससे फोन करूगा नहीं सर, मैं उससे खुद करूँगा Thank you, thank you very much Hey बखवान, मुझे हाजएत नहीं चक्ति दे कि मैं अपनी जोदी को सब कुछ सच बता सकूँ मुझे चक्ति दे बखवान, चक्ति दे जोटी Jyoti Deepak Jyoti मैंने तुम्हें यह मसले बुला है कि मैं तुमसे साफ साफ कुछ कहना चाहता हूं मैं भी तुमसे मिलने के लिए बेचें थी क्योंकि मैं भी तुमसे बहुत कुछ कहना चाहती हूं Jyoti अगर मैं तल्रतमन नहीं हुआ तो और अगर मैं अमीर ना हुई तो मैं एक ड्राइवर का बेटा हूं मैं एक ट्रेस डिसाइनर की बेटी हूं वह तुमाम इंपॉर्टट काश मेरी नहीं जैकी साब की है मेरी काड़ी भी मेरी नहीं गुलू की है मेरे सारे कपड़े उनहीं के थे मैं भी तो हेरोनों की कपड़े पहन कर आती थी मैंनो तुमसे छूट कहा मैंने भी तुमसे कब सच कहा मैंने फिर दयारा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो जूच जो जोती, उंचा उड़ने की कोशिश में, मैंने जमीन का साथ छोड़ दिया था एक छोटने न जाने, कितने गुनाओं को जनव दिया लेकिन हर छोट के साथ, मैं अधूरा होता चला गया सच्चाई का साथ छोड़ते ही मुझ में भी किसी से आख मिलाकर बात करने की हिम्मत नहीं रही मैं जूट की दुनिया में अपना वजूद को बेचे लेकिन आज, आज मन का मुझ हलका हो गया हाँ, मैं भी अपने आप में एक नई थाकत मैसूस कर रहा हूँ छोटी, यह सच है कि मैं एक आर्किटेक्ट हूँ फिलहाल बेकार हूँ लेकिन मैं आने वाले दिनों में तुम्हें इज़द की रोटी और सर चुपाने के लिए छट दे सकता हूँ बस, यही तो मैं चाहती हूँ दिभाग, अब तो मुझे छोड़के तो नहीं जाओगी अब तो सरफ मौत ही हमें एक दूसर से चुटा कर सकती है सच हाँ, इलकुल सच हाँ, इलकुल सच हाँ, इलकुल सच पहली नजर में ही तुल तेरे आरा असर से मिरा दे बोले करी जूठ मैंने बस दुल को पाने की खाते अब तेरी बाहों में जीना है वरना है तुमसे सनम है मेरी हर खुशी दिल ने जो सोचा था तुम बिलकुल भैसी हो मुझसे करोगी क्या तुम दूस्ती मैं तो गरीब आदमी हूँ महलों में रहता वही हूँ मैं तो गरीब आदमी हूँ महलों में रहता वही हूँ वो खेल था दिल लगी थी अब जूट कहता वही हूँ ना मेरा बंगला है ना मेरी गाड़ी है लेकिन नहीं है गमी प्यार की दिल ने जो सोचा था तुम बिलकुल वैसे हो मुझसे करोगी क्या तुम दूस्ती दिल ने जो सोचा था तुम बिलकुल वैसी हो मुझसे करोगी क्या तुम दूस्ती दूस्ती ये खेओ, से सीडाओant क कई दोगाओ जोगाओ पारिए लुझ एार! इह बखाओः!! वे बखाओ! ऑा.. वे खाओणा झी अपाओ! न लुझ पहुं तो पढ़ नहीं है शादी के बाद और बारो उठागे इसको इसके जोंपड़े के पास प्रेक दो अच्छा हुआ मैं वक्त पर पहुंच किया वरना ये दोनों तो शेर चोड़ कर भाग जाने वाले थे इसकी वज़ा से कल सारी दुनिया पर थूथू करने वाली थी आंटी मामी ये जूट किया रहा है चुपकर बेशरम इतना सब कुछ होने के बाद भी जबान चलाती है बहुत अकरती थी ना कि मैं तो किसी अमीर से शादी करूँगी यही है तेरा वो लगपती एक ड्राइवर का बेता कुछ भी हो मैं उसे चाहती हूँ तेरी चाहत को मैं अपनी जूटी तले रखती हूँ अब जो मैं चाहूंगी वही होगा गुलू तुम कल अपने ममी डादी को ले आओ मैं जोटी और तुम्हारी शादी फॉरण करवा दूँगी यह ले आउंटी मैं यू गया और पूरी बाराद लेकर यू आया पाई जोटी सिट हो जल्दी कर बेटी जल्दी कर कहीं वो शैतान फिर से ने टपक पड़े बस हो गया चाचा बेटी वहां पहुंचते हैं मुझे फोन कर देना और दिपक की खरीयत के बारे में भी बता देना जी चाचा जीदी रहो सुके रहो परवर्दिकार तुम्हारी मदद करें चलो खोदाया जिस बात का मुझे डर था वही हुआ शैतानों के टॉली आगई अब क्या करो एक मिनुट यह लो यह ले लो क्या करो से इसे अपने चेहरे के पास रख लो ऐसे आओ अच्छा उपकर बाई कर मत करो बही दढ़क जाओ जो आरके स्टुडियो में जाना ममी आज सगाई और खल शादी की बात पकी कर देना प्लीज आप जल्दी हो जोती ये ले शादी की बात सुनके अभी से शर्मा के जा रही हो कह देना बाकी की कपड़े शाम तक मिल जाएंगे अरे प्रेस्मेन है भईये ये मैन है के जोती है अरे बाबा तेरे को मैन और वुमन के बीच में फरक नहीं मालूम क्या ये तो सावन का अंधा हो गया है इसे हर तरफ जोती जोती नजर आती है ये तो अच्छा हुआ के शालीनी ने जल्दी किया नहीं तो शोकेस में रखी हुई सभी पुतलियों को चिपकड़ ये बोलता जोती जोती लालो चोक जोक बन अब थोड़ी देर में तुम ससूर बनने वाले हो हाँ मैं ससूर और तुम ससूरी उसमें हसने का मना है क्या चोक चलो अंदर जैसा हो कम शालीनी आंटी शालीनी अरे बाबा छोकरी को तयार करता होगा ना गार्मेंट बड़े अच्छा है अ कैसी हो शान्ती ठीक हूं नमस्ते लालू भाई नमस्ते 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 बड़िशाली नहीं तुमने तह अंकां को भी पीछे छोड़ दिया इधर छोकरा उधर छोकरी इधर शादी उधर बच्चा बड़ी फास शर्वीश है तुमारी लालू चुप जोब बन मैं तो इनकी चौप नहीं वो मैं शादी के लिए इसते जल्दी कर रही थी कुछ कहनी की जरूरत नहीं गुलू ने हमें सब कुछ बता दिया है बस हमारी बहू हमारे हवाले करतो बागे सब मैं देख लूँगी कहां है हमारी बहू कमरे में है पड़ी क्यों लगाई है वड़ी सोने की छिर्या को तो पीज़े में ही रखना पड़ता है ने तो फुरूर फुरूर करके उड़ जाती है हाँ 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 जोप जोथी जोथी कह है वहीं जहां उसे जाना चाहिए तीपक दीपक कौन चाहिए जी दीपक तुम तुम दीपक के दोस्त हो बेटा जी अच्छा आओ तुम्हें मालूम है कल दीपक को कुछ गुंडों ने मारा आओ काफी चोट भी आई हो इसे देखो दीपक जोथी तुम ठीक नोह न दीपक जोथी जोती? हाँ मा, यह जोती है तो तुम जोती हो तुम क्यों आयो यहाँ पे, चली जाओ यहाँ से एक तो आद्मारा कर दिया है मेरे बच्चे को तुम्हारे गुंडोने मा हाँ और नहीं तो क्या, नहीं चाहिए है में तुम्हारे दाउलत वालत दोवक्त की रोटी में ही हम खुश है, मा और नहीं तो क्या, हम गरीब जरूर है, मगर इज़त ही हमारे लिए सबसे बड़ी दौलत है, मा यह तो हमारी तरह है, हमारी तरह मतलब, मा मुझे गुल्लू ने गुंडों से पटवाया है, गुल्लू, कौन गुल्लू, वो ही, जो जोती से शादी करना चाहता है, मा जी, मैं सबको छोड़कर आपके कदमों में आई हूँ, मुझे भी पीटा गया है, यह देखिए, बड़े जालिम लोग है, मा जी, मैं दिपके मेरा नहीं रह सकती, मा जी, अगर आपने सारा ना दिया, तो मैं मर जाओंगी, मैं मर जाओं मा, मैं भी जोती के बिगार नहीं रह सकता, अजी सुनते हो, हाँ, सुन तो रहा हूँ, पेटी, तुम अपने घर पर बता कर आई हो, कमाल करते हैं आप भी, देखानी बच्ची को कितना मारा है, और यह लड़के के भेस में आई है, तो क्या घर पर बता कर आएगी, हाँ, यही तो मैं इसकी जुबानी सुनना चाहता हूँ, लेकिन अप क्या करें, दीपक जी, तुम इसे लेकर साप जी के मड़ाइलेन वाले बंगले पर चले जाओ, साप जी जैसे आजेंगे, कोई ना कोई उपाई जरूर ढूनेंगे, हाँ, जा बिटा, आप देन मत करो, अच् जी तुरो बड़ा, चलो जोती, जा, अँटी, आप मुन्ना के साथ जाना जोती को लेने, ये ले, जोती किदर है, तुम कौन हो जोती के, वो मेरी बेटी है, वो हमारे होने वाली बहु है, ये ले, ना कार्ड, ना फेरे, ना बैंड, ना भाजा, वो बन गर तुम लोग सा जोती कहा है, वरना हम लोग अपना काम दिखा देंगे, मुन्ना, ना ये क्या पर छोड़ दो, ये होगा अभी, छोड़ दो, भगवान के ले, ना ना, क्यों मारे हो इले, मैं बताती हूँ, मैं बताती हूँ, जोती दीपक के साथ, साथ जी के मढ़ वाले बंगले में गई जैकी शिराफ दुला ही करेगा, जैसे आम आद्मी ना हुआ, कपड़े होगे, और वहीरो ना हुआ, दो भी हो गया ये तो पीचे हाला है अरे मुन्या जादा, ये तो पीचे लग गया ही रो मुन्या, एक काम करो, इस हीरो के रास्ते में विलन बन जाओ, इसका रास्ता रोक दो, रोको इसको रोको कात है करे अरे रोको करे रोको आपने मेरे आति मेरा मेरा! जैकी, जैकी! आपने मेरा प्राई रहा, जैकी! ठोटाई! जोती, अब तुम रिलाक्स होकर बैढ़ सकती हो। कैसे रिलाक्स हो जाओ, गुलोर उसके साथ ही कभी भी आ सकते हैं। आरे वो तो उसी वक्त आ सकते हैं, जब उन्हें पता हो के हम यहाँ हैं। पता नहीं क्यों मुझे घवराथ हो रही है। जोती, मैं तो तुम्हें बहुत बहुतर समझता था, लेकिन तुम तो बहुत ही डर्पोग निकली। डर्पोग की बात नहीं है दीबक। सिंदगी में पहली बार मामी के खिलाफ कुछ काम किया है। पता नहीं इस वक्त उन पर क्या कुछ जर्रही होगी। वो मुझे कभी माफ नहीं करेंगी। वो तुम्हें माफ करतेंगी। जब तुम और मैं शादी करके उनके पास जाएंगे। तो उन्हें आशिरवात देना ही पड़ेगा। चलो। तुम तो उजर साइदर कश है। मुझ में और विजली में कोई फर्क नहीं है। गरश्ती उपर है बरस्ती नीची है। समयाना। ए हीरो, चानपजी मत दिखा क्या। तेरी तो हीरो आप बनाव शाणा भहुत पूरा ना समझाना। गुलू, जोती। ये ले, जोती। ए है, पकड़ा अस लूम्बे बालवा लेको। फिल्मों में फाइट करता है, इदर में फाइट करता है। मुलू, जोती। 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 जोती सिर्भ, मेरी है। करदे सको। जोती है BAR.. जोती तो ही मेरी हूो। तम्हारी तेरी शादियों वाली है.. उस ल्म्बे बाल औलो को तो मैना भशादियों करदेंगे। तम्हारी मेरी शादियों नैकि歡迎 hasil घूए लोग धिरसे रोन उनना जिन कृई में ता भर भर वहर काया लोर्य लेष समय जय जर अजर को बोच्म प्राफ करें तरुट किरें तरुट कि अभी च्रु़ जो ड्रुट कि रने और नांसे प्यारे ज़मिंग तर डोर्म! आप्लूज पूर! कि जीसरोब माइट, तर चुद जरूमेमाग्ट, पुनर चुद दिपाली माइट! सुझे, क्यायारा ने मुला है. मुलाना कही है,orta क्यांड़ान है. इस्पेक्टर साइब, यह है वो गभाग ना पाई. कि यह ले जरकी श्रॉब भी असली मारता है कि लाइब में किसमा पुलिस भागू पर जोती मेरी है कुछ भी हो जाए जोती मेरी है मेरी जोती से शाधी होगी आप ठीक तो है मैं आज साब जी साब जी लगी तुम्हीं तीन वक्ति के लाद आज मा का मिला हाथ साफ करने का और वो भी इसने घलत वक्त पर पुलीस बलाकर वाट लगा दिया वरना इनका कीमा बना कर खुद तो को नहीं किला दिया दा वो और अवरत को ने जोती की मा है ओ मिम साब जोती आपके इस पानी कम चाह से अपनी बेटी के शारी करवा रहे है जो गूंडों का साहरा लेता आप अपने साजन के देखें तो उसे गौन रोख सकता है अगर आप फिर भी ले जाना चाहती है तो शौक से ले जाएं नहीं मामी मैं नहीं जाओंगी अरे जाओ जोती जाओ मैं होना तुम्हारे साथ और वैसी इस पराइद हमको अपने साथ कितने दे रखोगी मुझे भी इस आप लिए खी अन्हें साथ जाओ जी अब आर देर किसे बात की यह अश्रिवा तेदी जी पर दो बाद में लेते रहें जी तेरो बेट अटोगा प्लीज, मेरे लिए नहीं, मेरे छे मेनी के बच्चे के लिए, बहुत बला फैन है आपका अच्छा, अच्छा हर फिल्म देखता आपकी अच्छा, छे मेनी काई मेरे की दर में सग्रा मेरे क्यार में सच सचता तो मने क्या किया कभी भूला, कभी आज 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 किया झाल झाल